हेलो एवरीवन, मैं नेहा शर्मा टीम manish verma से स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारी आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम romantic literature जो कि 3rd semester का आपका एक सब्जेक्ट है उसे डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर हम आपकी सभी यूनिट्स को कवर अप करेंगे और उनके सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे कि एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड तक इस वीडियो में जरूर बने रहें। सबसे पहले अगर हम फर्स्ट यूनिट की बात करते हैं तो इसमें विलियम ब्लेक, विलियम वर्ड्सवर्थ और सैमुअल टेलर की पोएम्स हैं। अगर विलियम ब्लेक की हम बात करें तो इसमें सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस और एक्सपीरियंस को डिनोट किया गया है, जिसमें कि लैम्ब, टाइगर, चिमनी स्वीपर जो कि सॉन्ग ऑफ इनोसेंस का एक पार्ट है और चिमनी स्वीपर 2 जो कि सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस का एक पार्ट है। उसके बाद हम विलियम वर्ड्सवर्थ को देखेंगे तो इन्होंने टिंटन आबे और लंदन लिखी है। इसके साथ साथ सैमुअल की बात करें तो सैमुअल ने Kubla Khan and dejection and ode को पढ़ना है हमें। सेकेंड यूनिट की हम बात करें तो पर्सी बाय शेली की हमें ode to the west wind और ओजीमेंडियास पढ़ना, जबकि जॉन किट्स की बात करें तो ode to a nightingale, ode on a Grecian urn, ode to Ottoman discuss करना। Then unit 3 and last है मैरी शेली की फ्रैंकेनस्टीन। तो ये आपका टेबल ऑफ कंटेंट्स है जिसमें हमें इन तीनों यूनिट्स को कवर अप करना। तो विदाउट वेस्टिंग अवर टाइम हम सबसे पहले अपने यूनिट 1 की ओवरऑल क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं, जिसमें फर्स्ट हम विलियम ब्लेक को ही पढ़ने वाले हैं। विलियम ब्लेक में हम सबसे पहले लैम्ब और टाइगर को पढ़ेंगे, उसके बाद चिमनी स्वीपर को। फर्स्ट क्वेश्चन है compare and contrast the lamb with the tiger. तो हमें यहाँ पर लैम्ब और द टाइगर को कंपेयर करना है और बताना है क्या डिफरेंस है। तो ये क्वेश्चन इसलिए प्रिपेयर किया गया है ताकि आपको द लैम्ब और द टाइगर दोनों पोएम क्या थी, दोनों में किस तरीके का कंपैरिजन है वो समझ आ जाए। तो द लैम्ब और द टाइगर दोनों ही विलियम ब्लेक ने लिखी है। This poems are part of his collection title song of innocence experience. Song of innocence album की अगर हम बात करते हैं तो ये 1789 में पब्लिश हो गई थी, जबकि अगर हम सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंसेस की बात करें तो ये 1794 में पब्लिश हुई थी। ये दोनों ही कंट्रास्टिंग पोएम्स हैं जो हमें थीम्स दिखाती हैं, एक गुड साइड की, यानी कि गुड से आपको इनोसेंस समझ आ रहा होगा और वहीं एक्सपीरियंस से एविल साइड समझ आ रहा होगा। तो इसके अंदर जो विलियम ब्लेक है वो नेचर की क्रिएशन को दिखाते हैं कि एक तरफ तो कितना इनोसेंस पार्ट है हमारे सामने और दूसरी तरफ एक्सपीरियंस के रूप में एविल को दिखाते हैं। सबसे पहले अगर हम लैम्ब को पढ़ें या लैम्ब के बारे में मैं डिस्कस करूं तो उसमें मैं आपको एक चीज बताना चाहती हूँ। लैम्ब क्या होता है आप सबको पता है, भेड़ का बच्चा जिसे हम मेमना कहते हैं। इस पोएम के अंदर विलियम ब्लेक ने जीसस क्राइस्ट को सिंबलाइज किया है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे पिक्चर भी दिख रही होगी। जीसस क्राइस्ट लैम्ब के बीच में है, उन्होंने एक लैम्ब को गोदी में भी ले रखा है। तो ये कैसे है, क्या डिनोट किया है, वो हम इस पोएम को पढ़ के बताएंगे। तो मैं आपको पहले पोएम समझा देती हूँ। ये मैंने पोएम की समरी लिखी हुई है, आप बाद में इसे पढ़ सकते हैं। तो अगर हम पोएम को देखते हैं तो पोएम स्टार्ट होती है little lamb who made the those do know who made the. तो इसमें अगर मैं बात करूँ तो क्या बता रखा है, एक बच्चे को दिखा रखा है जो पहले छोटे से भेड़ के बच्चे से क्या करता है, सवाल पूछता है और उसके बाद खुद ही जवाब भी देता है। तो पहले वो सवाल पूछ रहा है, कैसे पूछ रहा है मैं आपको बताती हूँ। Little lamb who made the does do know who made the. छोटी से लैम्ब, क्या तुम्हें पता है कि तुम्हें किसने बनाया है? Gave the life and bid the feed, तुम्हें ये लाइफ किसने दी है, तुम्हें ये खाना किसने सिखाया है? By the stream over the mead, ये नदी के पास, और मेड मतलब हरे भरे जो बगीचे होते हैं, घास के मैदान है, उसे सिंबलाइज किया गया है यहाँ पर। Gave the clothing of delight, जो तुम्हारी बॉडी के ऊपर ये कपड़े हैं वो तुम्हें किसने दिए हैं? सॉफ्टेस्ट क्लोथिंग वूली ब्राइट, तो ये जो सॉफ्ट से तुम्हारे बदन के ऊपर जो ये कपड़े हैं, जो ये वूली से कपड़े हैं, जो इतने चमक रहे हैं, वो तुम्हें किसने पहनाए हैं? Gave the such a tender voice, tender का मतलब यहाँ पर सॉफ्ट होता है, तो पूछ रहा है आगे क्या तुम्हें पता है कि तुम्हें इतनी मुलायम सी सॉफ्ट सी आवाज किसने दी है? Making all the vales rejoice, और तुम्हारे इन सबसे ये घाटियां कितना ज्यादा खुश हैं या एंजॉय कर रही है, सुंदर सुंदर घाटियां किसने बनाई है? वेल्स वैली को बोलते हैं, वैली को आप सबको पता है घाटी कहा जाता है। Little lamb who made thee, dost thou know who made thee, तो वो दोबारा एंड में यही बोलता है कि क्या तुम बता सकते हो कि तुम्हें किसने बनाया। नेक्स्ट स्टैंजा में वो बात करता है little lamb I will tell thee, little lamb I will tell thee. वो आगे कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम्हें किसने बनाया है little lamb. He is called by the name for he call himself a lamb, तुम्हें जिसने बनाया है उन्हें भी लैम्ब के नाम से जाना जाता है और वो खुद को भी एक लैम्ब ही कहता है। तो जीसस क्राइस्ट जो थे उन्हें भी लैम्ब कहा जाता था, अगर आप लोगों को पता हो तो ये बात याद रखना कि जीसस क्राइस्ट को भी लैम्ब कहा जाता था, वो खुद को लैम्ब डिनोट करते थे, उन्हें मेमनों से काफी ज्यादा प्यार था, इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में वो पिक्चर भी दिखाई थी। He is meek and he is mild. देखो मीक मतलब होता है जेंटल और माइल्ड मतलब होता है सॉफ्ट, प्यारा। तो वही बोलते हैं कि वो बहुत ज्यादा जेंटल है, वो भी बहुत ज्यादा प्यारे हैं। He became a little child, वो भी जब आए थे तो आपको भी पता है जीसस क्राइस्ट एक बच्चे के रूप में ही जन्मे थे, तो वो कहता है कि वो भी एक छोटे से बच्चे के रूप में ही आए थे। I a child and thou a lamb, मैं भी एक बच्चा हूँ और तुम भी एक बच्चे हो। We are called by his name, और हम सबको उन्हीं के नाम से जाना जाता है, यानी कि जीसस क्राइस्ट के नाम से जाना जाता है। Little lamb God bless thee, little lamb God bless thee, कि वो हमें जो जीसस क्राइस्ट है खुश रखें, God bless you, God bless you, ऐसा करके ये जो बच्चा है वो अपनी कन्वर्सेशन को यहाँ पर खत्म करता है। और ऑब्वियसली बात है इसमें बस यही दिखाया गया है, फर्स्ट स्टेंजा में वो बच्चा क्वेश्चन पूछता है उस लैम्ब से और वहीं सेकंड स्टेंजा में वो खुद ही उसे आंसर देता है और उसे बताता है कि ये बनाने वाला कौन है, जीसस क्राइस्ट है। तो यही मैंने यहाँ पर आपको लिखा है, आपको पोएम समझ आ गई होगी। जो पोएम है उसकी थीम्स यही है, मासूमियत, क्रिएशन कि किसने बनाया है और डिविनिटी। इसमें वही है कि स्पीकर जो है लिटिल लैम्ब से बना रहा है कि हु क्रिएटेड इट, उसे किसने बनाया है, जो लाइफ है वो किसने प्रोवाइड की है, इतना उसे जेंटल डिलाइटफुल किसने बनाया है। आगे क्या कहता है स्पीकर, जो पोएम में दिखाता है कि क्रिएटर ने सिर्फ उसे फिजिकल एट्रीब्यूट्स नहीं दिए, सिर्फ शारीरिक तत्व नहीं दिए हैं, उसे एक टेंडर, एक प्यारी सी वॉइस भी दी है, जो कि जब वो बोलती है या वो चिल्लाती है तो पूरे सराउंडिंग्स में पूरी घाटियां जो होती हैं वो खुशी से झूम उठती हैं। फिर वो स्पीकर आंसर करता है क्वेश्चन का और बताता है किसने बनाया है। लैम्ब की अगर क्वालिटीज की बात करूँ तो उसे मीक बताया गया है, जेंटल, माइल्ड, सॉफ्ट बताया गया है, प्यारा बताया गया है और उसे।
एक छोटे से बच्चे की फॉर्म में दिखाया गया है। तो यही थी आपकी द लिटिल लैम्ब पोएम। बाकी आप अगर जो ये पैराग्राफ से इन्हें पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा। उसके बाद हम बढ़ते हैं अपने टाइगर पर। देखो जो द टाइगर पोएम है ये एक्सपीरियंस से रिलेटेड है, ये सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस का एक पार्ट है। अच्छा, इसमें मैं आपको एक चीज बताना भूल गई, अगर आप ये देखोगे इस पोएम में लास्ट में ना राइमिंग है, the the feed meet delight bright, तो इससे आपको एक चीज पता चल रही होगी कि इसे एक सॉन्ग के रूप में डिनोट किया गया है, इसीलिए इसे सॉन्ग ऑफ इनोसेंस कहते हैं। अब हम द टाइगर की बात करें तो देखो जो द टाइगर विलियम ब्लेक ने एड्रेस की है वो द लैम्ब से बिल्कुल अपोजिट है। जैसे कि वहाँ द लैम्ब को इनोसेंट दिखाया गया था, सॉफ्ट दिखाया गया था, वहीं यहाँ पर जो टाइगर है उसे कैसा दिखाया गया है, बिल्कुल फेयरफुल, ऐसा क्रिएचर जो काफी ज्यादा पावरफुल है। तो इसमें यही बताया गया है। स्टार्टिंग की जो पोएम की लाइन होती है वो शुरू होती है tiger tiger burning bright in the forest of the night, कि टाइगर टाइगर तुम रात में जंगलों के बीच में चमकते हो। कैसे चमकते हो? आप सबने अगर कभी टाइगर को देखा होगा तो उसकी बॉडी पे लाइंस होती हैं, तो वो उन लाइंस को देखते हुए विलियम ब्लेक कहते हैं कि टाइगर टाइगर, अब यहाँ पे आप स्पेलिंग पे मत जाना कि स्पेलिंग टाइगर की ये नहीं होती, ये विलियम ब्लेक ने यही यूज करी है क्योंकि वो सिंबलाइज कर रहे हैं, वो प्रॉपर उसकी बात नहीं कर रहे, वो उसे सिंबलाइज कर रहे हैं, वो एक क्रिएशन दिखा रहे हैं कि एक होती है गुड और एक होती है एविल। अगर हम वही लैम्ब को देखें तो लैम्ब कैसा है, कितना इनोसेंट है, वहीं अगर हम टाइगर की तो आपको पता है कितना पावरफुल है, आपके सामने आ जाएगा आप भी डर जाओगे। तो वही सेम बात हो रही है। तो वही कह रहे हैं टाइगर टाइगर तुम काफी ज्यादा ब्राइट दिखते हो, कब? जब तुम जंगलों में बीच में आधी रात को झाड़ियों के पीछे दिखते हो। तो जो पोएम है वो एक क्वेश्चन उठाती है। क्या क्वेश्चन उठाती है कि इतना जो पावरफुल क्रिएचर है वो किसने बनाया, क्या वो भी जीसस क्राइस्ट ने ही बनाया है? जैसे कि लाम को उन्होंने इतना मासूम बनाया तो उन्होंने एक पावरफुल क्रिएचर क्यों बनाया? फिर वो आगे इमेजिन करते हैं कि तुम्हारे पास विंग्स हैं, पंख है तुम्हारे पास, या तुम्हारे पास कोई हैमर जैसा टूल है जो तुम्हारे इतने शार्प नाखून हैं, इन नाखूनों को कोई भी देख के डर जाएगा। तो वो एक ऐसी क्रिएशन उसे बताते हैं, उसके नाखून, उसकी हर चीज से उसे क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। उसके बाद वो आगे क्या कहते हैं, टाइगर और लैम्ब को बस इसी तरीके से सिंबलाइज किया गया है कि एक तो इनोसेंट मासूमियत को दिखाती है, दूसरी वही डर को, फेरोसिटी को दिखाती है एक नेचुरल वर्ल्ड में। पोएम का सेम ही क्वेश्चन है, अगर लैम्ब सिंबल है प्योरिटी का तो जो टाइगर है वो पावरफुल है, एक गुड क्रिएशन एक एविल क्रिएशन है। हालाँकि टाइगर जो है वो बिल्कुल बुरा नहीं है, लेकिन उसे एक ऐसी क्रिएशन दिखाया गया है जिसे देख के सब डर जाते हैं, जो एक फेयरफुल एनिमल है। तो वो चीज यहाँ पर दिखाई गई है कि उसके नाखून है या जब वो दहाड़ता है तो लोग उससे डर जाते हैं। हैमर उसी इसीलिए बताया गया कि हथौड़े जैसे उसके नाखून बड़े बड़े। अगर अब हम इनके कंपैरिजन की बात करते हैं तो कंपैरिजन में आप देखो लैम्ब को मैं आपको बता चुकी हूँ इनोसेंट क्रिएचर है, बहुत ज्यादा जेंटल, प्यारा सा, एकदम लविंग शेफर्ड दिखाया गया है। टाइगर की बात करें तो टाइगर को काफी ज्यादा डरावना, और पावरफुल दिखाया गया है, जैसे कि मैंने आपको बताया एक पावरफुल क्रिएशन के रूप में उसे सिंबलाइज किया गया है। अगर हम इसके सिंबोलिज्म की बात करें तो जो लैम्ब है उसे प्योरिटी का, मीकनेस का प्यारा सा सिंबल दिया गया है। इसके अलावा अगर हम द टाइगर की बात करें तो इसे सिंबलाइज एक्सपीरियंस से किया गया है, स्ट्रेंथ, ताकत से किया गया है, डर दिखाया गया है इस क्रिएचर के अंदर। और क्रिएटर्स नेचर की बात करें, लैम्ब है उसके क्रिएटर को कैसे दिखाया गया है कि उन्होंने कैसे बनाया, क्या क्वालिटीज दी उन्होंने लैम्ब में। लैम्ब में उन्होंने टेंडर, एक प्यारी सी वॉइस दी है, मिल्ड, बहुत ज्यादा जेंटल दिखाया, बहुत प्यारा दिखाया है उसे, ह्यूमिलिटी की क्वालिटी दी है, मीकनेस दिखाई है, क्रिएटर को एक चाइल्ड के रूप में दिखाया है जो लैम्ब से, लैम्ब की मासूमियत से कनेक्ट हो रहा है। वहीं अगर टाइगर के क्रिएटर की बात करते हैं तो उसे काफी ज्यादा मिस्टीरियस दिखाया है, काफी ज्यादा भयानक दिखाया है, उसे कोई जेंटल नहीं दिखाया, जैसे लैम्ब को जेंटल दिखाया, इसे जेंटल नहीं, इसे फियरसम दिखाया, बिल्कुल डरावना और भयानक सा। टोन की बात करें तो जो द लैम्ब के टोन है वो काफी ज्यादा प्यारी है, है ना। सेम चीजें आएँगी, मैं सेम लाइन बोलूँगी, आप बोलोगे मैम रिपीट कर रही है, बट बिल्कुल सेम आएगा। उसे बहुत प्यारा, बहुत लवली, फुल वार्मथ दिखाया गया है, ठीक है, काफी ज्यादा जेंटल दिखाया गया है। उसकी आवाज की बात हो, उसकी आँखें हो, उसके सराउंडिंग्स हो, सब प्यार में डूबे हुए हैं, इन द सेंस कि प्यारा है सब कुछ, प्यार में डूबा इन द सेंस कि सब कुछ प्यारा सा माहौल है। वहीं द टाइगर की बात करें तो इसमें क्वेश्चन उठ रहे हैं कि अगर इतनी प्यारी चीज जीसस क्राइस्ट ने बनाई तो इतना एविल भी क्या उन्होंने ही बनाया है, इतनी डरावनी चीज भी इस दुनिया में क्या वही लेकर आया। तो ये पोएम डार्कर एस्पेक्ट्स को दिखाती है, एक भयानक एस्पेक्ट हमारे सामने क्रिएशन को लाके रखती है। मासूम और प्यारी चीज जीसस क्राइस्ट बना रहे हैं तो क्या इतनी डरावनी चीज भी वही बना रहे हैं। तो यही है आपका पहला क्वेश्चन जिसे हमने किया। कंक्लूजन में आप कह सकते हो कि जो द लैम्ब और जो टाइगर है विलियम ब्लेक की, वो ह्यूमन एक्सपीरियंसेस को दिखा रही है, एक तरीके से लव साइड और एक तरीके से एविल साइड। मैं आपको बता चुकी हूँ कि वही द लैम्ब जो है वो इनोसेंस को प्रूव कर रहा है, जो टाइगर है वो एक्सपीरियंस की कम्प्लेक्सिटीज को, जो क्वेश्चंस उठा रहा है क्रिएटर के ऊपर कि एक तरफ तो उसने जेंटल को फ्रेम किया, क्रिएट किया, और दूसरी तरफ एक फियरफुल एनिमल को। यही है आपकी जो लैम्ब और टाइगर पोएम है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड के रूप में हमारे सामने है write an introduction of the chimney sweeper songs of innocence. याद रखो ये सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस से पूछा गया है। What is the central theme of poem, इस पोएम की सेंट्रल थीम क्या है। सॉन्ग ऑफ इनोसेंस की बात करें तो देखो, the chimney sweeper by William Blake, a renowned poet and artist of the romantic era, is a poignant exploration of the harsh reality faced by child chimney sweeps in eighteen century England. देखो अब तो नहीं होता ये इंग्लैंड में, लेकिन अगर हम एटीन सेंचुरी विलियम ब्लेक के टाइम की बात करें तो आप देखोगे कि वहाँ पर छोटे छोटे बच्चों से चिमनी जो होती थी वो साफ करवाई जाती थी। जैसा कि यू नो इंग्लैंड में काफी ज्यादा ठंड पड़ती है तो लोग चिमनी जलाते थे घर की, और बाद में वो जब चिमनी काली पड़ जाती थी तो उसे सफाई करवाने की जरूरत पड़ती थी। तो जब वो सफाई होती थी तो वो सफाई कौन करता था, वो बच्चे लगा रखे थे लेबर के रूप में। तो वही चिमनी स्वीपर की पोएम के रूप में विलियम ब्लेक ने हमारे सामने उस चीज को रिप्रेजेंट किया है। तो जो ये चिमनी स्वीपर है ये दो तरीके के पार्ट में है, सॉन्ग ऑफ इनोसेंस और एक्सपीरियंस। तो ये वाली जो फर्स्ट है हम सॉन्ग ऑफ इनोसेंस पढ़ रहे हैं। आपको सॉन्ग ऑफ इनोसेंस अभी मैं बताऊँगी कि क्या पोएम है, तो आप अगर एग्जाम में आता है उसका कोई स्टेंजा तो आप देखते ही समझ जाओगे। The speaker a young Chimney sweep recounts the tragic circumstances of his life. He reflect on the early death of his mother, his father decision to sell him into the chimney sweeping while still a child, and the grim condition in which he and other young boy find them. तो इसमें वो क्या बताता है, मैं आपको पोएम बता देती हूँ, आपको समझ आएगा कि क्या है ये पोएम। देखो, जो चिमनी स्वीपर है वो लड़का, छोटा सा बच्चा क्या बता रहा है, वो कह रहा है कि बहुत छोटा था मैं जब मेरी माँ मर गई थी और जब मुझे ठीक से रोना भी नहीं आता था या बोलना भी नहीं आता था, तब मेरे पापा ने मुझे बेचने का डिसाइड किया और उन्होंने मुझे एक चिमनी स्वीपर के पास बेच दिया। और मैं तब बहुत छोटा सा बच्चा था, मैं उस कंडीशन में वहाँ गया और वहाँ मेरे जैसे कई छोटे बच्चों को मैंने पाया। The poem introduce little Tom Jack who is comforted by the speaker after having his head shaved, a common practice among chimney sweep. तो पोएम में एक कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करवाया गया है, टॉम नाम का एक कैरेक्टर है, वो स्पीकर के साथ यानी कि उस बच्चे के साथ कंफर्टेबल हो जाता है बात करने में और उसे उसका सर साफ करवाने के लिए कहता है। अब कैसे कहता है वो मैं आपको पोएम में बताती हूँ। तो अब हम पोएम में देखते हैं उसे। When my mother died I was very young, जब मेरी मम्मी की डेथ हुई तब मैं काफी ज्यादा छोटा था। And my father sold me while yet my tongue could scarcely cry weep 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 weep, so your chimneys I sweep in soot I sleep. वो क्या कहता है कि मैं बहुत छोटा था जब मेरी मम्मी की डेथ हो गई थी और मुझे ठीक से बोलना भी नहीं आता था, मेरे को ठीक से रोना भी नहीं आता था और मेरे पापा ने मुझे एक चिमनी स्वीपर के वहाँ बेच दिया था। तो अब मैं चिमनी को साफ करता था। इन सूट क्या होता है, जब चिमनी के अंदर एक काली सी परत जम जाती है तो उसे कहता है, तो मैं उन काली परतों को साफ करता था। There's a little Tom Jack who cried when his head that curled like a lamb's back was shaved, so I said. वो फिर आगे क्या कहते हैं, जो उसका जो सर है उस जब वो शेव हो रहा होता है तो वो काफी ज्यादा रो रहा होता है। उसके सर पे जैसे कि किसी लैम्ब, किसी पेड़ के बच्चे के शरीर पे करली बाल होते हैं, तो उसकी बॉडी पे भी ऐसे ही करली बाल थे। और जब वो उन्हें कटवा रहा होता है तो बहुत रो रहा होता है। तो मैं उससे क्या कहता हूँ, so I said hush Tom, never mind it, रो मत टॉम, इस चीज को मत देखो, नेवर माइंड। और when your head bare you know that the soot can not spoil your white hair. वो कहता है कि अगर तुम्हारा जो सर है उस पे बाल नहीं होंगे, वो ऐसी साफ रहेगा, गंजा रहेगा, तो क्या होगा, जो सूट है, सूट यहाँ पे मैंने आपको पता है काली परतें होती है, कूड़ा होता है एकदम, जिसे साफ करना होता है इन्हें, तो वो तुम्हारे बालों को, जो तुम्हारे व्हाइट हेयर है उसे स्पॉइल नहीं कर पाएगी। And so he was quiet and that very night as Tom was a sleeping he had such a sight that thousand of sweeper Dick Joe Ned and Jack were all of them locked up in coffins of black. तो ऐसे ही वो शांत हो जाता है और रात को सो जाता है। रात को सोते हुए वो एक सपना देखता है जहाँ उसके जैसे हजारों स्वीपर, चिमनी साफ करने वाले हजारों बच्चे, जिनमें कुछ नाम बताए गए हैं, Dick Joe Ned and Jack, उन सबको एक, एक काले कलर की कॉफिन में क्या कर रखा होता है, उन्हें बंद कर रखा होता है। And by came an angel who had a bright key, और तभी उसे सपने में दिखता है कि एक एंजल आती है, उसके पास एक ब्राइट सी एकदम चमकदार चाबी होती है। And he open the coffins, वो उन सारे कॉफिन्स को ओपन करती है और उन सबको क्या कर देती है, free. They down a green play लीपिंग लाफिंग दे रन, वो एक हरे मैदान की ओर जाते हैं, नीचे की ओर भागते हैं, कूदते हैं, उछलते हैं और हंसते हुए सिर्फ भागते रहते हैं। वो एक and wash in a river and shine in the sun, और वो एक नदी में खुद के ऊपर पानी डालते हैं, मतलब इन द सेंस कि वो नहाते हैं उस नदी में, खुद को साफ करते हैं। जबकि आपको पता है चिमनी जो स्वीपर होते हैं वो काफी ज्यादा, अ, धूल मिट्टी होती है उनके शरीर पर, तो काफी ज्यादा वो नहा रहे होते हैं, खुद को वॉश करते हैं और सूरज की उस चमक में वो लोग भी चमक रहे होते हैं। Then naked and white all their bags left behind, अब उनके बदन पर कोई कपड़े नहीं होते और वो अपने बैग्स को पीछे छोड़कर सिर्फ भाग रहे होते हैं। They rise upon clouds and sport in the wind, वो हवाओं में घूमते हैं, पहाड़ों के ऊपर जाना चाहते हैं। And the angel told Tom if he had be a good boy have God for his father and never want joy. Angel Tom को क्या कहती है, वो टॉम को कहती है कि अगर वो एक अच्छा लड़का बनेगा, तो भगवान की सारी बातें मानेगा, तो जो भगवान है वो उसके फादर बन जाएंगे और उसकी लाइफ में कभी भी कोई दुख नहीं आएगा। And so Tom awoke and we rose in the dark and got with our bags and our brushes to work. तभी टॉम उठता है, उसके साथ उसके सारे साथी भी उठते हैं। We rose in the dark मतलब अभी पूरी सुबह नहीं हुई थी प्रॉपर, सारी जगह अंधेरा ही था। वो अपने बैग्स को उठाते हैं, अपने ब्रशेस को उठाते हैं और काम के लिए निकल जाते हैं। Though the morning was cold, Tom was happy and warm. जबकि उस सुबह काफी ज्यादा ठंड थी, बट टॉम बहुत ज्यादा खुश था, खुद में एक गर्माहट फील कर रहा था। So if he all do their duty they need not fear harm. तो कहा एट द एंड वो क्या कहते हैं कि अगर हम सब अपनी ड्यूटीज पूरी करेंगे तो हमें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा, भगवान भी हमारा साथ देगा। तो यही थी आपकी पोयम जो कि मैंने आपको समझा दी और ये समराइज की हुई है, तो इसे आप बाद में वर्ड टू वर्ड पढ़ सकते हो। अब मैं यहाँ पे आपको सेंट्रल थीम बता देती हूँ चिमनी स्वीपर की। सॉन्ग ऑफ इनोसेंस की बात हो रही है अभी। ये जो मैंने अभी पढ़ाया है वो मैंने यहाँ पे जस्ट स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, राइट डाउन किया है, तो आप इसे पढ़ सकते हैं, आपको जब पीडीएफ मिलेगी। अब अगर मैं सेंट्रल थीम की बात करूँ चिमनी स्वीपर की, तो सबसे पहले तो child labour and exploitation, obviously आपको यहाँ बाल मजदूरी दिख रही है, चाइल्ड लेबर दिख रही है कि बच्चे, बहुत छोटे छोटे बच्चे भी कितने ज्यादा डेंजरस इन्वायरमेंट में काम कर रहे हैं, उन्हें इतना ज्यादा बुरा ऑक्यूपेशन यानी कि इतना ज्यादा गलत जो काम है वो करना पड़ रहा है, उससे उन्हें काफी ज्यादा प्रॉब्लम आगे जाके हो सकती है और ऑब्वियसली बात है उनका शोषण ही हो रहा है। देन लॉस ऑफ इनोसेंस, वो अपनी मासूमियत को देखो खोते जा रहे हैं। बच्चों की लाइफ क्या होती है, उछलना, खेलना, कूदना, अपने बचपने को एंजॉय करना, बट ये पोएम हमें दिखा रही है कि वो चिमनी स्वीपिंग के काम में लगे पड़े हैं और उनका जो बचपना है वो खत्म होता जा रहा है, उनकी मासूमियत जो है वो खत्म हो रही है। इसमें रिलीजियस को क्रिटिक किया गया है, वो क्रिटिक कैसे किया गया है वो हम सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में पढ़ेंगे। जैसे कि इसमें ये चीज भी दिखाई गई है कि टॉम को सपने में एक एंजल दिखती है, एक होप दिखती है, लेकिन नेक्स्ट डे उसे फिर अपने ही उसी काम में जाना पड़ता है। तो ये उसकी सफरिंग को दिखाता है कि वो एक्चुअल में क्या चाहता है बट उनके साथ हो क्या रहा है। सोशल इनजस्टिस को दिखाती है ये चीज कि समाज में कितना ज्यादा अन्याय था उस वक्त कि छोटे छोटे बच्चों को ये काम करने जाना पड़ रहा था। और एटीन सेंचुरी तो आप जानते ही हो, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, औद्योगिक क्रांति का समय था, तो बच्चों को उस समय कितना सफर करना पड़ा। सोसाइटी ने क्या बच्चों को अलाउ कर दिया, उन्हें क्या पता नहीं था इसके क्या कंसिक्वेंसेस, क्या परिणाम निकलेंगे, लेकिन फिर भी बच्चों के साथ काफी ज्यादा अन्याय हुआ। तो यही चिमनी स्वीपर, यही कंक्लूड कर सकते हैं हम इसे कि एक सोशल क्रिटिसिज्म की पोएम है जिसे विलियम ब्लेक ने बहुत अच्छे तरीके से लिखा है। एक इमेजरी चीज इसमें दिखाई है कि वो सपने में भी अपनी फ्रीडम को चाहता है। इसके और में मैंने सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस की पोएम डाली है, चिमनी स्वीपर जो सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस को डिनोट करती है, तो वो पोएम मैंने यही लिखी है, मैं आपको बता देती हूँ किसकी है ये सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस। ये लिख रही हूँ, आप समझ जाना। The chimney sweeper, a little black thing among the snow crying weep weep in notes of woe. तो एक छोटा सा इसमें अब लिटिल ब्लैक थिंग किसे डिनोट किया गया है, एक छोटे से बच्चे को जो चिमनी साफ करते करते बिल्कुल धूल में काला पड़ चुका है। स्नो के बीच में जब वो बर्फों के बीच चल रहा है तो बिल्कुल काला सा दिख रहा है। तो बच्चे को क्या बोला गया है, अ लिटिल ब्लैक थिंग बोला गया है। ऐसा लग रहा है कि जब वो चल के आ रहा है, बर्फों के बीच एक छोटी सी काली चीज चल कर आ रही है जो वीव वीव करके चिल्ला रही है, कहाँ पर, गलियों में, कि किसी को अगर अपने घर के चिमनी साफ करवानी है तो करवा लो। ये उनकी एक काइंड ऑफ म्यूजिक है। Where are they father and mother से, तो वो आगे कोई उनसे पूछता है एक स्ट्रेंजर कि तुम्हारे मम्मी पापा कहाँ हैं, तो वो क्या रिप्लाई देता है, they are both gone up to the church to pray, कि वो चर्च में गए हैं प्रे करने, प्रार्थना करने। Because I was happy upon the heath and smile among the winter snow, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा खुश रहा करता था, उछलता था, हमेशा हंसता रहता था इन बर्फों के बीच, इन सर्दियों को एंजॉय करता था। They clothe me in the clothes of death, इसीलिए उन्होंने मुझे इस काम में लगा दिया। मतलब आपको पता ही है चिमनी स्वीपिंग का काम क्या है, तो वो यही कहता है कि मैं बहुत ज्यादा खुश रहा करता था, विंटर स्नो को एंजॉय करता रहता था, हमेशा हंसता रहता था, इसीलिए उन लोगों ने मुझे इस काम पे लगा दिया है। And taught me to sing the notes of woe, और इसीलिए उन्होंने मुझे ये वाला गाना गाना सिखा दिया। And because I am happy and dance and sing, they think they have done me no injury. और मैं ये काम करने के बावजूद भी हमेशा खुश रहता हूँ, गाना गाता रहता हूँ, नाचता रहता हूँ, डांस करता रहता हूँ, तो उन दोनों को ये लगता है कि उन्होंने मुझे कोई तकलीफ दी ही नहीं है, उन्होंने मुझे कोई दर्द नहीं दिया। That's why and are gone to praise God and his priest and king, और इसीलिए वो भगवान के पास प्रार्थना करने गए हैं, राजा के पास, पुजारी के पास, प्रिस्ट मतलब पुजारी पंडित, उनके पास और खुद भगवान के पास ये प्रे करने गए हैं। Who make up a heaven of our misery, जिन्होंने हमें ऐसा स्वर्ग जैसी लाइफ दी। तो इसमें आइडेंटिफाई करना है हमें, ये एक स्टैंजा दिया गया था, ये पोएम तो मैंने आपको समझा दी, लेकिन एग्जाम में ऐसी आपको एक स्टैंजा दे दिया जाएगा और कहा जाएगा कि इसको आइडेंटिफाई करो, क्वेश्चन होंगे उसे एक्सप्लेन करना होगा। तो सबसे पहले तो इंट्रो ही दिया है मैंने कि ये सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस का कलेक्शन है चिमनी स्वीपर। आइडेंटिफिकेशन बताया जाए तो स्पीकर देखो एक छोटा सा बच्चा ही है जिसे एक छोटे से बच्चे के रूप में दिखाया गया है और उसे एक लिटिल ब्लैक थिंग के रूप में डिनोट किया गया है, जो मैंने आपको बताया ही, जो चिमनीज का सूट साफ करता है और सूट क्या होता है ये भी मैंने आपको बताया। कंटेक्चुअलाइजेशन की बात करें अगर हम, तो चिमनी स्वीपिंग जो है वो एक प्रमुख जो व्यवसाय है, जो पेशा है, वो गरीब बच्चों के लिए, बेचारों के लिए बन गया था जब इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति यानी कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन चल रहा था। बहुत सारे बच्चे अनाथ हो गए थे या फिर कुछ की फैमिलीज ने उन्हें इन्हीं जगहों पर बेच दिया था और उन्हें ऐसी गंदी वर्किंग कंडीशन में काम करना पड़ रहा था। सेम वही बात loss of innocence and suffering, उन्हें सफर करना पड़ रहा था, उनकी मासूमियत खत्म होती जा रही थी, उनके पेरेंट्स उन्हें इस काम से निकालने की बजाय इस काम में धकेल रहे थे, इसीलिए उन्होंने इसमें अपने पापा मम्मी को टोंट किया गया कि उनसे उन बच्चों की खुशी देखी नहीं गई और उन्हें बेच दिया गया। रिलीजन का क्रिटिक है, ऑब्वियसली बात है कि बच्चे ऐसी हालत में और उनके पेरेंट्स प्रे करने गए हैं चर्च से कि उन्होंने कितनी ज्यादा अच्छी एक स्वर्ग जैसी लाइफ दी है, तो इसीलिए टोंट किया गया है इस चीज को। तो यही है इसमें जो मैंने आपको बताया। अगर आप लोग सोच रहे हो मैम ये सब क्यों नहीं पढ़ा रही, तो ये मैंने आपको पोएम में अभी समझा दिया है सब कुछ, डार्कर एस्पेक्ट ऑफ लाइफ की, ह्यूमन नेचर के, सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस, ये मैं आपको टाइगर के टाइम पे भी बता चुकी हूँ। और कंक्लूडिंग लाइन्स पे मैंने आपको बताया कि वो आर्ग्यू करते हैं कि मम्मी पापा गॉड, प्रिस्ट और किंग से प्रे करने गए इतनी अच्छी लाइफ के लिए, जो लाइफ बिल्कुल सफरिंग से भरी हुई है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ हमारा एक्सप्लोटाइटेशन यानी कि शोषण हो रहा है, हमारी इनोसेंट जो है वो खत्म होती जा रही है। तो एट द एंड जो चिमनी स्वीपर है कंक्लूड हम कर सकते हैं, loss of innocence, child labour, इन सब के ऊपर ही एक जो सोशल क्रिटिक है विलियम ब्लेक ने वो हमारे सामने प्रेजेंट किया है। तो इस तरीके से हमने विलियम ब्लेक के सारे पोएम्स को फिलहाल कवर अप कर लिया। अब यूनिट वन का बी पार्ट है विलियम वर्ड्सवर्थ में हमें दो पोएम पढ़नी है इनकी, टिंटन एबे और लंदन। ये दोनों ही पोएम विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखी थी। जो टिंटन एबे पोएम है वो बहुत ज़्यादा मतलब नेचर से रिलेटेड है और ये बहुत ज़्यादा फेमस पोएम है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है ये पोएम। विलियम वर्ड्सवर्थ की एक बात कही जाती है और वो ये कही जाती है कि ये हमेशा चीज़ों को मेमोरीज से कनेक्ट करते थे और इस पे बेस्ड क्वेश्चन भी आता है जो हम आगे पढ़ेंगे। अब अगर हम इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो वो हमसे पूछ रहा है what is the difference in the poet's attitude towards nature in his mature year as compare to when he was a boy. तो क्या पूछा गया इसमें कि हमें डिफरेंस बताना है पोइट के एटीट्यूड में कि जब वो मैच्योर हुए, जब बड़े हुए, तब उन्होंने नेचर को लेके क्या सोचा, नेचर के प्रति उनका बिहेवियर एटीट्यूड कैसे था, और वहीं जब वो बचपन में छोटे थे तब उनका बिहेवियर या एटीट्यूड कैसे था। टिंटन एबे एक प्लेस है जो आपको ये स्क्रीन पे पिक्चर्स पे दिख रहा होगा, ये एक बहुत सुंदर प्लेस है और इसी प्लेस पे क्या है पूरी पोएम जो है आपकी डिपेंड है। William Wordsworth Tintern Abbey is a reflected poem that explores the complex relationship between nature and human experience. ये एक ऐसी पोएम है जो ह्यूमन रिलेशनशिप, ह्यूमन नेचर का जो रिलेशनशिप है उसके एक्सपीरियंस को एक्सप्लोर करती है। इसमें जो एबे, जो एक जगह है, वहाँ के सराउंडिंग्स, वहाँ का लैंडस्केप, वहाँ की मेमोरीज, वहाँ का पूरा इन्वायरमेंट, इन सारी चीजों से जो हमारे राइटर हैं, जो हमारा स्पीकर है, वो कितने ज्यादा प्रभावित थे, हमें इसमें वही बात करनी है। दो पर्सपेक्टिव निकल के आते हैं इस पोएम के अंदर। पहला आता है यूथफुल, यानी कि जब वो बच्चे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, और उसके बाद उनका प्रेजेंट वाला आता है। देखो अगर बचपने की हम बात करें तो बचपने में क्या होता है, जब कोई भी हम भी किसी पहाड़ों वाली या सुंदर सी जगह पे जाते हैं, हम उससे इमोशनली कनेक्ट होते हैं, हम खुश होते हैं उसे देख के, हम नेचुरल वर्ल्ड में ही रहना चाहते हैं, बहुत ज्यादा उससे जुड़ जाते हैं। और दूसरी चीज क्या थी कि जब मैच्योर हुए विलियम वर्ड्स, तो उसके बाद वो काफी सालों बाद गए वो उस जगह दोबारा, तो अब वहां क्या हुआ, आज भी उन्हें वहाँ पर कंफर्ट फील हो रहा था उस नेचर में, जैसा कि बचपन में हुआ करता था। बचपन में उ-, उन्हें उन चीज़ों को देख के खुशी होती थी, एक्साइटमेंट होती थी, लेकिन अगर अब वो इन चीज़ों को देख रहे हैं तो उन्हें सुकून मिल रहा है। वो नेचर में काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट फील कर रहे हैं, जैसे वो सालों से यही आना चाहते थे। वो वहाँ की सुंदरता को अपने अंदर ऐसा लग रहा है उन्हें कि वो बसा लें, वो इमोशनली हो रहे हैं उस जगह से, काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी की तरह कनेक्ट हो रहे हैं। तो इसमें यही दिखाया गया है कि बचपन में हम एक्साइटमेंट में चीज़ों को देखते हैं, लेकिन बाद में हम उन चीज़ों को ना फील करते हैं। एक आप बचपन में पहाड़ वाली जगह जा रहे हो तो आप पहाड़ देख के खुश होते हो कि ये पहाड़ है, ऐसा है वैसा है, लेकिन अगर आप बाद में उस जगह जाते हो तो आप नेचर को फील करते हो, आप वहाँ की सुंदरता को फील करते हो। तो यही दो फेसेस बताए गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट इसी के और में क्वेश्चन है, trace the three stages of poet response to nature. ये भी आपका टिंटन एबे से ही है कि तीन स्टेजेस बताने हैं पोइट का जो उन्होंने नेचर को रिस्पॉन्स किया। देखो ये मैंने आपको फिर बताया ब्यूटीफुली कैप्चर वाली चीजें हैं कि उस प्लेस को उन्होंने किस तरीके से कैप्चर किया और कैसा रिलेशनशिप दिखाया अपने नेचुरल वर्ल्ड के साथ। तो उसमें सबसे पहले हम वही यूथफुल एज की बात करते हैं, यूथफुल सेंसरी डिलाइट। देखो फर्स्ट स्टेज में यही हुआ था, मैंने आपको जैसा कि बताया कि उनका जो एक्सपीरियंस रहा नेचर के साथ वो बचपन वाला ही रहा, जैसे हर बच्चे का रहता है। उन्हें वो चीजें देख के एक्साइटमेंट हो रही थी, खुशी हो रही थी, उन्हें वो जो लैंडस्केप है बहुत अच्छा लग रहा था, प्योर लग रहा था, वो उसके साथ बहुत सारी चीजों को देख रहे थे। वहीं जब इंटरविंग ईयर्स एंड अब्सेंस, जब वो उस जगह पर नहीं जा पाए, वो वहाँ से काफी दूर चले गए, तो सेकंड स्टेज में मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ, जो उनके पास उनके दिमाग में मेमोरीज थी वो उसके सहारे रहते थे। मान लो अगर वो किसी कमरे में बैठे हैं और वो लाइफ से काफी ज्यादा परेशान है, थक चुके हैं, तो वो आँख बंद करके एबे की उस लैंडस्केप को याद कर लेते थे, फूलों की उन प्योरिटी को याद कर लेते थे जिनसे उन्हें सुकून मिलता था। वो उससे उस जगह से इमोशनली कनेक्ट थे। तो इसीलिए जब वो डिस्टर्ब भी होते थे, जब वो वहाँ नहीं जा पा रहे थे, तो वो उन मेमोरीज को ही याद कर रहे थे और उसको जी रहे थे। फिजिकल प्रेजेंस उनकी नहीं हो पा रही थी, वो नहीं जा पा रहे थे, तो वो मेंटली उस चीज को फील कर रहे थे, टिंटन एबे को, वहाँ की सराउंडिंग्स को। वो मेमोरी जो थी उनके माइंड के अंदर नेचर की ब्यूटी को लेकर वो वैसे ही थी जैसे बचपन में थी। तो वो अपने माइंड को उसी से समझा रहे थे, अपने थॉट्स को इम्प्रूव कर रहे थे और इमोशनली उस चीज से कनेक्ट थे, चाहे फिजिकली अब्सेंस थे। वहीं थर्ड एज की बात करूं, मैच्योर फिलोसॉफिकल रिफ्लेक्शन की, ये वो एज थी जब वो काफी सालों बाद उस जगह दोबारा गए और उन्होंने जाते वक्त क्या बोला कि ये झाड़ियां भी सेम वैसे ही हैं जैसे पहले थी, वो झरने भी वैसे ही हैं जैसे पहले थे, आज भी मैं उन झरनों को वैसे ही फील कर पा रहा हूँ, उसी तरीके से मुझे सुकून मिल रहा है, उसी तरीके से मुझे सारी चीज मिल रही है। और सबसे मेन बात कि जो डीपली था उन्हें काफी ज्यादा एक अंडरस्टैंडिंग मिल रही थी, एक पर्सनल ग्रोथ मिल रही थी उस चीज को लेकर। तो यहीं पे वो बात करते हैं कि वो नेचर से कितने ज्यादा इंटरकनेक्टेड है। तो यही तीन स्टेज थी। पहली चीज कि वो बचपन में गए उस जगह, उन्होंने वहां की चीजों को एंजॉय किया, देखा, खुश हुए, मेमोरीज बनाई। फिर आती है यूथफुल के बाद कौन सी एज आई थी? इंटर्मिंग ईयर्स और अब्सेंस वाली एज, जिसपे वो काफ़ी साल तक उस जगह पे जा नहीं पाते, काफ़ी एक लंबा एक गैप हो जाता है और वो बस उन मेमोरीज को याद करके खुद को शांत कर रहे थे। और फिर थर्ड आती है मैच्योर या फिर प्रेजेंट एज उनकी, वो उस जगह दोबारा जाता है, काफ़ी सालों बाद लौटते हैं और उस जगह को फिर से एंजॉय करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, descriptive landscape poetry is a potential site of politicised discourse in which poets will draw from the landscape lesson that apply to the social condition of their times. Do you think that is an apt description of Tintern Abbey? Give a reason answer. Question में क्या पूछा गया है कि मतलब ऐसे कौन से पोइट्स है जो आपको लगता है कि उन्होंने लैंडस्केप से रिलेटेड चीजों को क्या किया है, दिखाया गया है, शो किया है, तो आपको वही बताना है। टिंटन एबे का भी एक डिस्क्रिप्शन देना है। देखो जो टिंटन एबे है वो एक रोमांटिक पोइट्री का पार्ट है, क्योंकि आपको पता है Romantic Literature या रोमांटिक पोइट्री कौन करते थे, विलियम वर्ड्सवर्थ करते थे। इन्होंने नेचर और ह्यूमन में एक्सपीरियंस दिखाया, दोनों का रिलेशनशिप दिखाया है। अब अगर मैं यहाँ पे एक रीजंस एक्सपीरियंस की बात करूँ, एक एक्सप्लेनेशन की बात करूँ, तो सबसे मेन बात nature as a source of moral and spiritual renewal, यानी कि जो प्रकृति होती है हमारी वो एक मोरालिटी का भी स्रोत होती है, सोर्स होती है, और एक स्पिरिचुअल रिन्यूअल का भी। जो ये टिंटन एबे थी उसमें वर्ड्सवर्थ जो थे वो क्या डिस्क्राइब करते हैं उस लैंडस्केप की ब्यूटी को, और ये दिखाते हैं वो कितना डीपली इमोशनली कनेक्ट थे उस चीज से कि बाद में जब वो उस जगह नहीं जा पा रहे थे तो जो मेमोरीज थी उन्हीं के अकॉर्डिंग वो अपने टाइम को क्या कर रहे थे, निकाल रहे थे। क्योंकि फ्रेंच रिवॉल्यूशन का टाइम था, काफी ज्यादा लोग परेशान थे इससे, और उसमें ही उस जगह को याद करना काफी ज्यादा अच्छा हुआ। इसके बाद reflection on social and political change. Wordsworth compose the poem in the years following the French Revolution. जब फ्रांसीसी क्रांति चल रही थी, फ्रेंच का रिवॉल्यूशन चल रहा था, तब ये पोएम कंपोज की गई थी। एक ऐसा पीरियड था जहाँ पर सोशली और पॉलिटिकली चीजें खराब चल रही थी, फिर भी जो पोएट है उनका फोकस किस पे था, नेचर पे था, अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस पे था। कंटेम्पलेशन ऑफ इंडिविजुअल फ्रीडम, ये फ्रीडम की बात करते हैं ये। और अगर मैं बात करूँ कनेक्शन सोसाइटी और नेचर का, Wordsworth celebration of nature is not divorce from the societal context. उन्होंने सोसाइटल कंटेक्स्ट पे इस पोएम को सेलिब्रेट नहीं किया, यानी कि उसके अकॉर्डिंग नहीं लिखा, वो सिर्फ नेचर को प्रेजेंट कर रहे हैं, नेचर की अवेयरनेस को हाईलाइट कर रहे हैं, आप ये समझ सकते हो। जब से ये वाला पार्ट चल रहा है तब से बताया उन्होंने नेचर और ह्यूमन का रिलेशनशिप दिखाया, तो वही सेम बात है कि किस तरीके से एक नेचर से हर चीज जो है कनेक्ट रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी के और में है, the nurse who heals in Wordsworth poetry is not nature but memory, discuss with reference to the poems in your course. तो ये क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्वेश्चन के बात करेंगे, क्यों? क्योंकि इसमें दोनों पोएम के अकॉर्डिंग पूछा गया है कि जो वर्ड वर्ड्स की पोएट्री होती है वो नेचर से रिलेटेड नहीं होती बल्कि मेमोरी से रिलेटेड होती है। तो आपके जो भी सिलेबस में पोएम्स हैं उसके अकॉर्डिंग बताओ। तो टिंटन एबे तो मैंने आपको बता दी, अभी हमें लंदन 18-2 पढ़ना बाकी है, तो वो मैं आपको पहले बता देती हूँ, उसके बाद हम इस क्वेश्चन को कर पाएंगे, तभी आपको पता चलेगा वो नेचर से रिलेटेड है या मेमोरी से। तो इसीलिए पहले हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपकी पोएम ही है जो कि मैं यहाँ से अच्छी यहाँ दिखा देती हूँ। Milton thou shouldest be living at this hour, England hath need of thee. क्या बोल रहा है वो? वो बोल रहा है कि मिल्टन तुम कहाँ हो, इस वक्त इंग्लैंड को तुम्हारी सबसे ज्यादा जरूरत है। मिल्टन यहाँ पे जॉन मिल्टन की बात हो रही है, काफी ज्यादा उन्हें याद किया जा रहा है क्योंकि इंग्लैंड में तबाही मची हुई है, तो इसीलिए जो विलियम वर्ड्सवर्थ हैं वो जॉन मिल्टन को याद करते हुए कहते हैं कि मिल्टन तुम कहाँ चले गए यार, अभी इस वक्त इंग्लैंड को तुम्हारी बहुत ज्यादा जरूरत थी। She is a fen of stagnant water. Fen का मीनिंग होता है यहाँ पे जो दलदल होता है, वो कहता है कि यहाँ पानी का दलदल बन गया है और उसमें क्या क्या है। देखो यहाँ पे एक वर्ड है अल्टर, अल्टर मतलब है यहाँ पर रिलीजन यानी कि धर्म, स्वॉर्ड मतलब है मिलिट्री वॉर जो मिलिट्री में युद्ध होते हैं, पेन मतलब है लिटरेचर यानी कि साहित्य, फायर साइड मतलब है होम, और जो ये लाइन है the heroic wealth of hall and bower, इसका मतलब है इकोनॉमी। तो वो क्या कहता है कि हम एक पानी के दलदलों में फंस गए हैं जहाँ धर्म, मिलिट्री वॉर, लिटरेचर, घर, इकोनॉमी, इन सबसे जो स्थिति है वो काफी ज्यादा खराब चल रही है। Have forfeited their ancient English dower of inward happiness. जो यहाँ पर तुम्हारे सारे इंग्लिश इन द सेंस, वहाँ उसने अपने भाई बहनों को डिनोट किया है, भाई बहन इन द सेंस के सारे इंग्लिश मैन को, कि सबकी जो आंतरिक खुशियां हैं वो खत्म हो चुकी हैं। वी आर सेल्फिश मैन, और हम एक सेल्फिश स्वार्थी आदमी बन चुके हैं। ओह raise us up, return to us again, तुम वापस आओ, हम सबको जगाओ, प्लीज तुम वापस आओ। And give us manners, virtue, freedom, power, और तुम हमें क्या दो, मैनर्स दो, वर्च्यू मतलब क्वालिटीज दो, गुण दो, स्वतंत्रता दो, शक्ति दो। Thy soul was like a star and dwelt apart. वो कहते हैं तुम्हारी जो सोल है, जो तुम्हारी आत्मा है, वो एकदम सितारे की तरह है। तो hadst a voice whose sound was like a sea, और जो तुम्हारी आवाज है वो समुद्र की आवाज की तरह है बिल्कुल। Pure as the naked heaven, तुम इतने ज्यादा प्योर हो जैसे कि एकदम खुला आसमान। तुम मेजेस्टिक हो यानी कि प्रभावशाली हो, तुम फ्री हो यानी कि स्वतंत्र हो। So didst thou travel on life common way in cheerful good lines and yet thy heart the lowliest duties on herself did lay. वो आगे क्या कहते हैं कि तुमने अपनी जिंदगी को बिल्कुल कॉमनली एक साधारण जिंदगी की तरह जिया है जिसमें काफी ज्यादा खुशियां थी, और जो तुम्हारा ये दिल है ये कभी भी लो से लो ड्यूटी करने में भी नहीं मुकरा। यानी कि लोलिएस्ट ड्यूटीज मतलब कि तुम हमेशा सबके लिए डाउन टू अर्थ रहे हो, काफी ज्यादा हम्बल रहे हो और तुमने अपनी सारी ड्यूटीज को पूरा किया है। तो इसमें भी देखो वो याद कर रहा है, अगर आपको समझ आया तो इसमें भी वो याद कर रहा है और उसमें भी वो याद कर रहा था। तो यही पोयम है जो मैंने अभी आपको पीछे एक्सप्लेन करी है। अब इसमें पहला क्वेश्चन पूछ रहा है what is the central theme of this poem. अब इस पोयम की वो सेंट्रल थीम पूछ रहा है, स्टैंजा दे रखा है आपको, फिर ए करके क्वेश्चन पूछा है कि what is the central theme of this poem. तो देखो इस पोयम की सेंट्रल थीम की बात करें तो वही मोरालिटी, मेमोरेबल पोयम भी है ये, जिसमें वो जॉन मिल्टन को याद कर रहे हैं, उनकी क्वालिटीज को याद कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि वो वापस आ जाए। बाकी अगर हम की थीम्स की बात करें तो सबसे पहले moral and spiritual decline. Speaker क्या एक्सप्रेस कर रहा है, वो यही तो बता रहा है ना कि इंग्लैंड में जो मोरालिटी है, जो नैतिकता है, वो खत्म होती जा रही है, तभी तो वो दोबारा ये सब लाने के लिए कह रहा है। और उन्होंने क्या बताया, एक वर्ड आया था बीच में फैन ऑफ स्टेगनेंट वाटर, कि एक दलदल में हम फंसते जा रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि प्रोग्रेस बिल्कुल नहीं हो रही और जो नैतिकता है वो खत्म हो रही है। Then earning for virtue and manners, और वो किस चीज की मांग कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमें प्लीज कुछ मैनर्स सिखा दो, हमें कुछ क्वालिटीज दे दो। अब कौन सी क्वालिटीज, जैसे कि वर्च्यू हो गया, फ्रीडम, स्वतंत्रता हो गई, पावर, शक्ति हो गई। उन्होंने बोला कि जो ये क्वालिटीज होती हैं वो हर एक सोसाइटी की प्रोग्रेस के लिए काफी ज्यादा जरूरी होती है। उसके बाद इनोवेशन ऑफ जॉन मिल्टन, और इसके सेंट्रल थीम की बात करें तो क्या इन्वॉल्व करता है ये, ये जॉन मिल्टन को डायरेक्ट पोएम डेडिकेट की जाती है, कोई भी इसमें सिंबल नहीं बनाया, सीधा जॉन मिल्टन को ये पोएम डेडिकेट करिए। क्यों? क्योंकि स्पीकर जो है वो ये चाहता है कि अब सोसाइटी में एक पॉजिटिव चेंज आए, और इसीलिए वो मिल्टन को वापस बुला रहा है और उसको कह रहा है आ जाओ इंग्लैंड को तुम्हारी जरूरत है। तो इस तरीके से यही कुछ थीम्स हैं। एक आप ये थीम भी ले सकते हो, आइडियलाइजेशन ऑफ वर्चुअस लिविंग, जैसे कि मिल्टन का बताया था ना कि वो अपनी लाइफ में काफी ज्यादा खुश होके जिया है अपनी लाइफ को उसने, तो वही वाली सेम बात की गई है कि वो हमेशा डाउन टू अर्थ रहा है, उसने हम्बल होके सारी ड्यूटीज निभाई है। तो यही कुछ सेंट्रल थीम थी इस पोएम की। इससे बी पार्ट में पूछ रहा है how does Wordsworth describe Milton character and influence in the poem, कि मिल्टन का कैरेक्टर वर्ड्सवर्थ ने कैसा दिखाया है, कैसा डिस्क्राइब किया है पोएम में, बताना है हमें वो। तो देखो सबसे पहले तो इसमें यही आ गया स्टार लाइक सोल, उन्होंने उनकी जो आत्मा है उन्हें सितारों की तरह चमकता हुआ बताया है, प्योरिटी को बताया है। उसके बाद आ गया ड्वेलिंग अपार्ट, मतलब नॉर्मली कि कोई इंसान होता है काफी ज्यादा दयालु होता है, मोरल होता है, तो उसी के बात की गई है। फिर नेक्स्ट है voice like the sea. Speaker ने उनकी वॉइस को किससे कंपेयर किया है, जैसे समुद्र की आवाजें आती हैं जिसमें क्वालिटीज होंगी उनकी, मैजेस्टी होगी। फिर है प्योर एंड मैजेस्टिक भी वर्ड पोएम में यूज हुआ है, किसके लिए, मिल्टन के लिए, कि वो कितना प्योर है जितना कि खुला आसमान है, और वो काफी ज्यादा प्रभावशाली है, वो काफी ज्यादा फ्री है। तो इससे भी जो मिल्टन है उसकी मोरल प्योरिटी जो है वो पता चलती है, उसकी फ्रीडम पता चलती है। Travelling on life's common way, और इससे पता चलता है कि जो पोएम है वो क्या बताती है कि वो अपनी तरीके से साधारण जिंदगी जो है उसने जी है, नॉर्मल से जो लाइफ है वो जी के गया है। यही कुछ उसके कैरेक्टर की क्या थी, क्वालिटीज थी। उसके बाद इसका सी पार्ट है give a brief summary and critical analysis of the above poem. तो समरी तो देखो आप ये बाद में खुद पढ़ लेना, क्योंकि मैं आपको पोएम समझा चुकी हूँ तो आपको पता चल गया होगा कि इस पोएम के अंदर क्या है। इसका क्रिटिकल एनालिसिस देख लेते हैं। इन्वोकिंग मिल्टन, ये पोएम जो है वो मिल्टन को डायरेक्ट एड्रेस की गई है, डायरेक्टली उसे बोला गया और इच्छा बताई गई है कि तुम वापस आ जाओ। इसके बाद है क्रिटिक ऑफ कंटेम्प्रेरी इंग्लैंड, इस पे वर्ड्सवर्थ ने इंग्लैंड को क्रिटिक किया है, उसे कैसा बताया है कि जैसे पानी का एकदम दलदल होता है जिसमें फंस जाते हैं वैसा बताया है। वर्च्यू उसकी मांग की गई है कि उन्हें वर्च्यू चाहिए स्पीकर से, क्वालिटीज मांगना चाहता है वो, जैसे कि फ्रीडम, पावर, मैनर वैनर। इसके अलावा ये सेम वही पॉइंट है आइडियलाइजेशन ऑफ मिल्टन, जो कि हमने इससे पहले वाले क्वेश्चन में किया था। तो इस तरीके से हमारा ये वाला पार्ट भी होता है। पर इससे पहले मैं आपको वो क्वेश्चन दिखा देती हूँ जो हमने अभी बीच में छोड़ा था ना कि वो लंदन की बात करेंगे, तो वो मैं एक बार आपको दिखा देती हूँ। देखो क्वेश्चन है कि ऐसा क्या है मतलब कि जो वर्ड्सवर्थ है उनकी पोएट्री नेचर से रिलेटेड नहीं बल्कि मेमोरी से रिलेटेड लगती है, तो हमें दो बताना। तो एक तो टिंटन एबे का एग्जांपल ले लेंगे और लंदन का ले लेंगे। देखो टिंटन एबे की बात करें तो इसमें भी नेचर और मेमोरी दोनों को ही दिखाया गया है कि वो आ नहीं पाता एक टाइम पे और वो फिर उन मेमोरीज के सहारे ही जीता है। हीलिंग थ्रू रिकलेक्शन, तो वो क्या करते हैं कि जब वो बहुत ज्यादा बेचारे अकेले होते हैं, परेशान होते हैं, उस चीज के पास अब्सेंस होता है, जा नहीं पाते, तो वो अपनी उन मेमोरीज को ही रिकलेक्ट करते हैं और सोचते हैं। कनेक्शन दिखा रही है ये पोएम पास्ट और प्रेजेंट के बीच की, पहले क्या चीज थी अब क्या चीज है, इमोशन बता रहे हैं। फिर लंदन की बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि इसमें मिल्टन को ज्यादा बेस्ट दिखाया गया है, पावरफुल दिखाया गया है, और इसकी स्टोरी मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि वो मिल्टन को क्यों याद कर रहे हैं और क्यों उसे वापस बुलाना चाहते हैं। फिर Milton as a moral compass, poem ने सजेस्ट किया कि इंग्लैंड में मोरालिटी की ज्यादा नीड है, नैतिकता आएगी तो सब अच्छा हो जाएगा। तो इस तरीके से हम बस ये कह सकते हैं कि नेचर और मेमोरी दोनों का एकदम मिक्सचर होता है, क्योंकि नेचर का भी इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, वहीं सोसाइटी से भी कनेक्शन होता है, सोसाइटी का भी रोल होता ही है, कोई ना कोई कनेक्शन कहीं ना कहीं से बनता ही है। तो इस तरीके से हमने हमारे जो यूनिट वन का पार्ट भी है वो भी कंप्लीट कर लिया है। यूनिट वन का सी पार्ट है Samuel Taylor Coleridge. Samuel Taylor Coleridge की दो पोएम्स हैं हमारे पास, फर्स्ट है कुबला खान और सेकंड है डिजेक्शन एंड ऑड। तो इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है imagination dissolves, diffuses, dissipates in order to recreate, examine Coleridge Kubla Khan in the light of this statement. देखो उसमें क्या बोला है कि जब कल्पना कर रहे थे वो किस चीज की, डिसॉल्व, डिफ्यूज और डिसिपेट्स की, यानी कि घटने की, पिघलने की और बिखरने की, तो कैसे हो रहा था वो। कुबला खान जो पोयम है उस पोयम को समझते हुए हमें ये बताना है। सबसे पहले अगर हम इंट्रो की बात करें तो कॉलरिज की जो पोयम है कुबला खान, वो एक बेस्ट एग्जाम्पल है इमेजिनेटिव प्रोसेस का। क्यों? क्योंकि सैमुअल टेलर कॉलरिज ने हमें यही दिखाया कि किस तरीके से एक इमेजिनेशन की पावर से वो एक लैंडस्केप को रिक्रिएट कर लेते हैं। वो डिसॉल्वनेस, डिफ्यूजेस और डिसिपिटेस की जो एक ऑर्डर है उनका रिक्रिएट करने का, वो किस तरीके से उनकी इमेजिनेशन पावर को दिखा रहा है और उनकी जो इमेजिनेशन पावर की बाउंड्रीज है उन्हें ब्रेक डाउन कर रहा है रियलिटी में, उसकी बात यहाँ पर करते हैं। मेनली जो ये पोएम है ये फैंटेस्टिकल वर्ल्ड को दिखाती है जो कि कुबला खान की इमेजिनेशन थी। Dissolving and recreating in Kubla Khan. Introduction of the poem. सबसे पहले अगर हम पोएम के इंट्रोडक्शन की बात करें तो कॉलरिज ने कुबला खान के अंदर एक ड्रीम लाइक फैंटेस्टिक डिस्क्रिप्शन दिया है। कैसे? क्योंकि अब हम जब आगे कुबला खान पोएम अभी मैं आपको बताऊंगी तो आप उस पोएम के अंदर देखोगे कि वो उनका सपना जो था कि एक महल बना रहे हैं, वो एक ऐसा महल जहाँ पर जो हवाओं में है, जो बादलों के बीच है, जहाँ पर बहुत सुंदर गार्डन है, झरने हैं, तो वो एक ऐसा महल बनाने की चाह रख रहे थे, जो उनकी इमेजिनेशन जो स्टार्टिंग की पोएम की हुई है वो एक फैंटास्टिकल डिस्क्रिप्शन से हुई है, एक ऐसे महल के द्वारा जो कुबला खान द्वारा बिल्ड करवाया जा रहा था। फिर सेकंड है इमेजिनेटिव डिसोल्यूशन। इसमें भी वो क्या करते हैं, वो पोएट जो है वो डिस्क्राइब करते हैं कि जो कुबला खान है वो नदी कैसे चाहती है। वो चाहते हैं कि ऐसी रिवर के बीच हो, जो रिवर्स के बीच जो दीवारें हों उन्हें कोई छू ना पाए, मतलब कोई उन तक पहुंच ना पाए, सूरज की रोशनी दिखे एक तरफ, एक तरफ नदियां बहें। तो इस तरीके की उनकी एक इमेजिनेशन प्रोसेस है जिन्हें अगर हम रियलिटी में ट्रांसफॉर्म करें तो वो एक सररियल और ड्रीम लाइक लैंडस्केप लगेगा। उसके बाद रिक्रिएशन की बात करें लैंडस्केप की, तो Coleridge goes on vividly recreate the landscape surrounding Kubla Khan palace. He describe the exotic and fantastical element of nature. जैसे कि उन्होंने कौन कौन से फैंटास्टिकल एलिमेंट दिखाए नेचर के, जैसे कि garden, bright forest, ancient hills के छोटे जंगल हो, पहाड़ियां हो, ग्रीनरी हो। तो ये एक एबिलिटी दिखाते हैं कि वो कैसे एक इमेजिनेशन में जाकर एक मैजिकल रिक्रिएशन कर रहे थे। फिर power of artistic creation, artistic creation का भी इमेजिनेशन में काफी रोल होता है जिससे वो लैंडस्केप को शेप करने में हेल्प करता है। जैसे कि उन्होंने माउंट ओबरा वाली बात कही। अब माउंट ओबरा, अभी मैंने आपको पोएम नहीं बताई तो आपको पता नहीं है, पर माउंट ओबरा एक टाइप का म्यूजिक होता है, वो अभी पोएम मैं आपको पढ़ा दूंगी तो उसके बाद आप इस क्वेश्चन को खुद ही इजीली समझ जाओगे। तो आप सबसे पहले हम पोएम को ही देख लेते हैं। यहाँ पर ओवर में आपके यही क्वेश्चन दे रखा है कि कुबला खान की जो पोएम है उसकी एक ब्रीफ समरी देनी है हमें। अगर इसकी ब्रीफ समरी की बात करें तो सबसे पहले तो मैं बात करती हूँ कि जो कुबला खान है, जो पोएम लिखी गई है वो सैमुअल टेलर कॉलरिज द्वारा लिखी गई है, जो कि एक ग्रेटेस्ट इंग्लिश रोमांटिक पोएट थे, उनके द्वारा ये लिखी गई है। और कुबला खान भी एक बेस्ट पोएम है। उन्होंने जो ये पोएम लिखी काफी ज्यादा बेस्ट लिखी है। कुबला खान देखो एक ऐसी पोएम है जिसमें सारा खेल ही इमेजिनेशन का है। वो इमेजिनेशन और उनकी क्रिएटिविटी एक ऐसी जगह रच देती है जो काफी ज्यादा ब्यूटीफुल होती है। The poem speaker wants to create something beautiful like Kubla Khan pleasure dome in Xanadu, but they are unable to complete their creation. तो वो क्या बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं जैसे जनाडू है तो जनाडू जो जगह है तो पोएट भी वैसी एक सुंदर सी जगह जो कुबला खान सा महल वैसे ही बनाना चाहता है, बट वो अपनी क्रिएशन को पूरा करने में अनेबल होते हैं। तो उसी की यहाँ पर बात की गई है। In a place called Xanadu, the Mongolian leader Kubla Khan order his servant to construct an impressive dome building for pleasure and recreation on the bank of holy river Alpha, which run through a series of caves so vast that no one could measure them and then down into an underground ocean. तो ये चलो रीड आउट क्या करना, मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ, आप सुनो बस ध्यान से। देखो एक जांडू नाम का एक स्थान है, एक प्लेस है, तो वहां पर जो मंगोलियाई नेता है कुबला खान, वो अपने सर्वेंट्स को, अपने नौकरों को आदेश देते हैं कि जो पवित्र नदी अल्फा है उसके तट पर एक बहुत बड़ी सी एक शानदार इमारत हम कहते हैं महल का निर्माण करा जाए जहाँ पर सारी सुख सुविधाएं हो, मनोरंजन हो, जो कि गुफाओं की एक श्रृंखला के माध्यम से बहुत ज्यादा बड़ी हो, इतनी विशाल हो कि कोई भी इन दीवारों को, इस महल को माप ही ना सके, कोई मेजरमेंट ही ना कर सके। उसके पास नीचे की साइड अंडरग्राउंड में एक बहुत बड़ा महासागर हो, ओशियन हो। फिर वो कहते हैं कि उन्होंने दीवारों और टॉवरों से दस मील की दूरी पर पृथ्वी नाम का एक स्थान बनाया, इसीलिए उन्होंने, ठीक है, वॉल्स और टॉवर्स की हेल्प से एक फर्टाइल अर्थ बनाई जिसमें छोटे-छोटी धाराएं, पेड़ पौधे और एक बहुत सारा जंगल बनाए, सनी क्लियरिंग्स बनाए। लेकिन जो देवदार के पेड़ों के बीच जो ये हरे हरे पहाड़ हैं, जो बहुत बड़े-बड़े जंगल है, वो कितने ज्यादा सुंदर हैं। वो एक ऐसे ही फॉरेस्ट से भरे, एक ऐसे ही वाइल्ड प्लेस चाहते हैं, एक ऐसी जगह जो काफी ज्यादा पवित्र हो। मैंने इस लाइन को हाईलाइट भी कर रखा है, a place so scared and bewitching that you might expect it to be haunted by a woman crying out for her satanic lover beneath the crescent moon. तो आगे क्या कहते हैं कि एक ऐसी जगह जो बहुत ज्यादा पवित्र हो, काफी ज्यादा मनमोहक हो, जिसमें आप उम्मीद कर सको कि एक महिला वो आधे चांद के नीचे अपने शैतानी प्रेमी के लिए रो रही हो। And out of this gorge with its endlessly churning river a geyser would sometime erupt as though the ground itself were breathing hard. उसकी कंठ से पौराणिक महंत नदी के साथ एक गीजर जो कभी भी फट जाएगा, ठीक है, जो जमीन जो बहुत मुश्किल से सांस ले रही है, और जो गीजर होगा वो हवा में जो उड़ने वाली चट्टानें होती है उनके ढेरों को सजाएगा या अनाज की तरह उन बीजों को बोएगा। तो ऐसा कुछ भी रिक्रिएट कर रहा है वो सीन को कि ऐसा कुछ होगा कि धरती फटेगी, आसमान में पहाड़ ऐसे फटेगा, इतना सुंदर लगेगा नजारा। तो ये सारी बात वो करता है। वो कहता है कि कभी क्या पता उस नदी में बाढ़ आए जिससे वो सब डूब जाए, गुफाओं में पानी भागे। अब आगे वो क्या बताता है कुबला खान कि मैंने सपने में देखा, सपनों की एक और कहानी देखी, भविष्यवाणी करी कि युद्ध हुआ है, हमसे कोई युद्ध करने आया है, कोई हमसे ये सब छीनने आया है। तो कुबला खान जो सुख का महल है, जो उसका ये प्लेजर डोम है, वो गुफाओं से जो पानी आ रहा है उसकी आवाजों को सुन पा रहे हैं। मतलब वो एक ऐसी दीवारें चाहता है जिसके आसपास बाहर जो भी हो रहा है उसकी आवाजें अंदर तक आए। वो एक ऐसे स्थान की डिमांड कर रहा है जहां पर एक तरफ तो क्या हो, सूरज निकले, ठीक है। This was truly a miraculous place, जैसा कि a place was both sunny and had icy keep, कि एक तरफ तो महल की एक दीवार पे तो धूप आ रही है और दूसरी तरफ बर्फ गिर रही हो, तो वो इतना चमत्कारी जगह चाहता है। वो आगे क्या कहता है, in a vision I once saw an Ethiopian woman play a string instrument and sing about a mountain in Ethiopia. वो कहता है एक बार फिर मैंने सपने में एक इथोपियन वुमेन को देखा था जिसके पास एक इंस्ट्रूमेंट था म्यूजिक बजाने के लिए, वो उस पर म्यूजिक बजा रही थी, माउंटेन से रिलेटेड कुछ गाना गा रही थी। If I could recreate within myself the sound of her instrument and her song, it will bring me so much joy that I will build Kubla Khan pleasure place in the sky above me. तो आगे पोएट क्या कहता है कि अगर वो एक बार अपना जो यंत्र है या वो जो उसकी आवाज है, अगर वो मैं एक बार सुन सकूं या वो मैं सीख सकूं, तो उसके बाद मैं जरूर जो ये कुबला खान का महल है या जो ये वो बात कर रहा है कुबला खान, वो क्या कहता है कि जरूर फिर मैं उस महल को कहाँ बनाऊं, आसमानों में बादलों के बीच बनाऊं। And everyone who hear the song who Look up and see what I had built. और सब लोग जब भी ये गाना सुने, आवाज सुने, तो वो ऊपर देखे कि मैंने क्या बनाया। And they will cry out be careful, और फिर वो सब कुछ चिल्लाएं सावधानी से। Look at his wild eyes and crazy hair, देखो उसकी वो चमकती जंगली आंखें, वो घुंघराले बाल। Make a circle around him 3 times and refuse to look at him, और फिर उस जगह के चारों तरफ सर्कल बनाओ और कहो कि had eaten the food of gods and drunk the milk of heaven, कि वो देवताओं का लाया गया भोजन है और वो स्वर्ग का पिया हुआ दूध है। तो जो ये आखिर की लाइंस हैं, ये कुबला, ये जो पोएट है हमारे सैमुअल टेलर कॉलरिज, ये इन्होंने किसे डिनोट करी है इसके बारे में कुछ कहा नहीं गया है कि वो किसकी बात कर रहे थे। तो ये एंड में उन्होंने एक कंफ्यूजन छोड़ी है, पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, give a brief critical appreciation of dejection and ode. देखो सबसे पहले जो डिजेक्शन वर्ड है इसका मीनिंग होता है, डी से डिनोट कर रही हूँ डिप्रेशन। जब एक ऐसा फेज आता है लाइफ का जब आप डिप्रेस्ड होते जाते हो, बिल्कुल अलग रह रहे होते हो, एक निराशा आई होती है। तो जो सैमुअल की डिजेक्शन एंड ऑड है ये काफी ज्यादा एक डीपली पोएम है, एक इमोशनली चार्ज पोएम है, जिसमें वो लाइफ की कॉम्प्लेक्सिटीज को दिखाते हैं, एक एक्सपीरियंस दिखाते हैं। लाइफ में एक फेज आती है जब हम बहुत उदास रहने लग जाते हैं। इसमें फर्स्ट पॉइंट है, अगर इसके क्रिटिकल एप्रिसिएशन की बात करें तो exploration of melancholy. The poem is a poignant exploration of Coleridge on melancholic state at the time of writing. तो इसमें क्या बताया गया है कि जो ये कविता जब वो लिख रहे थे कॉलरिज, तो वो तब कौन से स्थिति में थे, वो खुद एक ऐसे स्थिति में थे जब वो काफी ज्यादा उदास थे। He vividly captured the profound sense of desolation and emotional emptiness using powerful and evocative imagery to depict the desolate landscape that mirrors his inner turmoil. Through his exploration, Coleridge delves into the nature of despair, the weight of emotional depletion and the loss of creative inspiration. तो वो आगे क्या कहते हैं, वो एक ऐसे चीज को कैप्चर कर रहे थे जिसमें वो अब कल्पना, इमेजिनेशन का प्रयोग करते हुए एक बहुत ज्यादा इमोशनली एक डेप्थ जो इमोशन होता है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो एक ऐसे खालीपन की बात कर रहे हैं इस समय जब वो अंदर से बहुत ज्यादा खाली है, अब उन्हें भावनात्मक रूप से किसी से कनेक्ट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है, उनके मन में बहुत ज्यादा अशांति बनी हुई है, अशांति मतलब उथल पुथल सी फैली हुई है। उसके बाद है द इन्फ्लुएंस ऑफ नेचर, ठीक है, यानी कि प्रकृति का भी कुछ प्रभाव पड़ता है। जैसे कि प्रकृति क्या होती है, वो दो रूप में काम करती है, एक तो बैकड्रॉप और दूसरा reflection of speaker of state of mind, यानी कि उनकी मन स्थिति के लिए दोनों तरफ काम करती है, रिफ्लेक्शन के रूप में भी और बैकड्रॉप के रूप में भी। देखो कुछ जो रोमांटिक पोएट्स हैं वो सोलेस और इंस्पिरेशन नेचर को पसंद नहीं करते, लाइक जैसे कि कई रोमांटिक जो कवि होते हैं, कवियों के विपरीत जो प्रकृति में सांत्वना के और प्रेरणा पाते हैं, जैसे कि कॉलरिज भी ऐसी प्रकृति का है जो उनकी निराश आत्मा होती है उसको ऊपर उठाने में वो काफी ज्यादा विफल रहा है। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, उन्हें नेचर में जाके शांति मिल जाती है, नेचर में बैठते हैं तो उन्हें सुकून मिल जाता है, प्यार हो जाता है, पर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें ये सारी चीजें उस स्टेट ऑफ माइंड से नहीं निकाल पाते। फिर पोएटिक इमेजिनेशन एंड क्रिएटिविटी की अगर हम बात कर लेते हैं तो हम इसमें देखेंगे कि जो पोएट लिख रहा है, लिखने और जो उसकी इमोशनली मेंटली स्टेट है उसके बीच जो उसकी एबिलिटी है वो एक लिंक की तरह काम कर रही है।
जो कॉलरिज है पोएम लिख रहा है तो वो किस चीज को लिख रहा है, वो अपनी कनेक्शन, अपनी क्रिएटिविटी, जो उसके साथ हो रहा है, जो उसकी इंस्पिरेशन है, उन सब के बारे में लिख रहा है और अपने एक व्यूज एक्सप्रेस कर रहा है कि जब कोई लाइफ से चला जाता है तो कितना ज्यादा डिस्कनेक्टेड फील होता है हमें लाइफ से। तो वो इन सारी एबिलिटीज को इस पोएम के अकॉर्डिंग दिखा रहा है। इसी के और में ऑप्शन है what is an ode, describe some of its feature. देखो ऑड की अगर हम बात करें तो ऑड एक फॉर्म है लिरिकल पोएट्री की, जो कि एक डीप एडमिनिस्ट्रेशन या फिर सेलिब्रेशन, उत्सव वगैरह या किसी भी इमोशन को किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए एक्सप्रेस करती है। अगर हम इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें क्या होता है, सबसे मेन बात तो एक एलिवेटेड लैंग्वेज की आप एक प्रॉपर लैंग्वेज लेते हो जिसमें आप ये सारी चीजें लिखते हो। उसके बाद एक फॉर्मल स्ट्रक्चर होता है, एक सब्जेक्ट होता है, एक लिखने का मैनर होता है। इन सारी थीम्स को आप क्या करते हो, कवर करते हो। और सबसे मेन बात नेचर और लव से रिलेटेड जितनी भी आपकी आइडियाज है, जो भी हिस्टोरिकल इवेंट्स है, उसको भी एड ऑन करते हो। अगर हम एक एक करके अब इसके फीचर्स की बात करें, देखो पहले मैं बता देती हूँ डिजेक्शन एंड ऑड में भी आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि जो सैमुअल है उन्होंने अपनी डिप्रेशन पन को दिखाया, मेलानकोलिक टोन को दिखाया, अपने एक इमोशनल स्टेट को दिखाया और कैसे इस इमोशनल स्टेट का उनकी क्रिएटिविटी एबिलिटी पर प्रभाव पड़ता है उसको भी दिखाया है। अब अगर हम फीचर्स की बात करते हैं तो सबसे पहले आता है हमारा एलिवेटेड लैंग्वेज, क्योंकि देखो गहरी जो भावनाएँ होती हैं या फिर जो भी हमारे डीप इमोशंस होते हैं, रेवरेंस होते हैं, उनको कन्वे करने के लिए एक फॉर्मल लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता है। और ऐसी कॉलरिज ने भी अपनी इमोशनल, अपनी फीलिंग्स को शो करने के लिए रिच और एलोक्वेंट लैंग्वेज का इस्तेमाल किया है। उसके बाद आता है स्ट्रक्चरल फॉर्म। ऑर्डर्स जो होता है वो आमतौर पर क्या होता है, एक स्ट्रक्चरल फॉर्म पर होता है। इसकी एक स्पेसिफिक राइमिंग स्कीम होती है, एक पैटर्न होता है, उसके अकॉर्डिंग ही इसे लिखा जाता है। फिर सेलिब्रेशन और रिवरेंस, इसमें फीलिंग्स होती हैं, या तो होगी वो सेलिब्रेशन की, उत्सव की, या फिर वो होगी रेवरेंस की। सेलिब्रेशन और रिवरेंस में इसमें जो कॉलरिज है वो अपने मन की बात करता है, वो बाहर के किसी एक्सटर्नल सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा है। वो फोकस किस पे कर रहा है, जो पोइट अंदर से इमोशनल स्टेट में है वो उस चीज को फील कर रहा है। उसके बाद आता है आपका इंट्रोस्पेक्टिव एक्सप्लोरेशन। अगर इसकी हम बात करें तो इसमें क्या है कि वही सेम बात, डीपली इंट्रोस्पेक्टिव, जैसे कि जो स्पीकर है वो इंटरनल रूप से कितना ज्यादा इमोशनल है, उसकी लाइफ में क्या उथल पुथल मची हुई है, वो कितना ज्यादा अंदर से टूटा हुआ है, इन सारी चीजों को क्या करता है ये शो ऑफ करता है, यानी कि दिखाता है। फिर subjective experience, odes typically conveys the poet personal feeling, जो मैं आपको बता चुकी हूँ। जो ऑड्स होते हैं उसमें मेनली जो पोइट्स की पर्सनल फीलिंग होती है, जो पर्सनल एक्सपीरियंसेस होते हैं, उसे ही कन्वे किया जाता है, उसके इमोशनल स्ट्रगल को दिखाया जाता है। रीडर्स को अलाउ किया जाता है कि वो भी पोइट्स के इंटरनल वर्ल्ड, उसकी आंतरिक दुनिया को जाने और उसके साथ इमोशनली रूप से कनेक्ट हो। तो In conclusion we can say that कि हमने अभी ऑड के कुछ फीचर्स को पढ़ा, शेयर किया, जिसमें हमें पता चला कि लैंग्वेज, नेचर, स्ट्रक्चर, पैटर्न सब कुछ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है give a brief summary about the poem Dejection and Ode. तो डिजेक्शन एंड ऑड हम इतनी देर से बात कर रहे हैं, तो ये पोएम हमें पता भी तो होनी चाहिए कि क्या है। देखो डिजेक्शन एंड ऑड जो पोएम है वो सैमुअल टेलर कॉलरिज की है, वो एक फेमस इंग्लिश रोमांटिक पोएट थे जो कि मैंने आपको बता भी दिया। अब इसमें अगर हम बात करें, कॉलरिज ने अपनी जो ये ऑटोबायोग्राफी पोएम लिखी है and ode to his love Sarah Hutchinson, यानी कि उन्होंने किसके लिए लिखी है, सारा हचिनसन के लिए लिखी है। तो सारा फ्रिकर जब नहीं थी तो उन्होंने उन्हीं के सम्मान में लिखी। Desperately in love with a woman that he was not married to, Coleridge experience great despair leading him to pen Dejection and Ode. तो ऐसी एक वुमेन के लिए लिखी जिसने उनसे शादी नहीं की, जिस महिला से उनकी शादी नहीं हुई उससे वो बेतहाशा प्यार करते थे, और जब उनसे उनकी शादी नहीं हुई तो कॉलरिज को बड़ी निराशा फील हुई, काफी ज्यादा बैड फील हुआ, तब उन्होंने डिजेक्शन एंड ऑड लिखा। उसके आगे वो बताते हैं कि Coleridge first marriage Sarah Fricker but then marriage was not happy one. Coleridge की जो पहली शादी हुई थी वो सारा फ्रिकर से हुई थी, लेकिन वो शादी जो थी वो खुशहाल नहीं रही। During this first marriage Coleridge was addicted to opiates and before writing this poem was in love with Sarah Hutchinson. यानी कि कॉलरिज को ऑपिएट्स की लत लग गई थी और फिर इस कविता को लिखने से पहले उसे सारा हचिनसन से प्यार हो गया था। अब इसकी समरी मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ, फिर स्टेंजा वाइज करेंगे। अभी नॉर्मल से समरी अगर हम इसकी देखें तो अब इसमें क्या है, जो ये कविता है वो किसके लिए लिखी गई है, जैसा कि मैंने आपको बताया सारा हचिनसन के लिए लिखी गई है, जिसमें स्पीकर जो है वो अपना लव दिखाता है सारा के लिए। उन्हें कोई डर नहीं है कि वो अब उनके साथ नहीं है या वो रिप्रेजेंट नहीं कर रही। इसमें वो वही बताता है, सारा की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि उनकी जो मैरिज है कि वो फेल रही और इससे उनकी लाइफ में काफी ज्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा, क्योंकि उन्हें एडिक्शन हो गया था ओपियम का, जिससे वो लेते रहते थे। फाइनली फिर वो डिजेक्शन एंड ऑड लिखते हैं जिसमें वो अपने लव को ब्लेसिंग देते हैं, लेकिन फिर भी गॉड उन्हें ब्लेस करे। अब हम स्टेंजा वाइज अगर देखें तो in stanza one of Coleridge Dejection and Ode the speaker notice that a storm is building under a new moon. At the end of the stanza the speaker state that he is hopeful that his storm will bring him out of the depressed mood he is in and make him feel alive in the way that forces of nature have done before might startle this dull pain and make it move and life. First stanza में क्या बताता है कि कॉलरिज का जो डिजेक्शन एंड ऑड है वो उसके फर्स्ट स्टेंजा में कहते हैं कि जो स्पीकर है उसने नोटिस किया कि न्यू मून नाइट है, यानी कि अमावस्या की नाइट है और उस समय एक तूफान बन रहा है। स्टेंजा के एंड में वो कहते हैं कि उन्हें उम्मीद है कि जो ये तूफान है वो उन्हें जो डिप्रेशन वाले मूड में है उससे बाहर लाएगा, उन्हें जीवित महसूस कराएगा, उन्हें लाइफ की इंपॉर्टेंस बताएगा।
हल्के से दर्द से उन्हें चौंकाएगा और उन्हें हिलाकर रखेगा ताकि वो जीवित रहें। फिर स्टेंजा टू की अगर हम बात करें तो स्टेंजा टू में वो कहते हैं, इसमें वो क्या है, जो राइटर है, जो स्पीकर है, उन्होंने जो फील किया है वो उसके बारे में बात करते हैं कि स्पीकर कहता है कि मुझे अंदर से काफ़ी ज़्यादा खालीपन फील होता है, मुझे काफ़ी ज़्यादा एम्प्टीनेस फील होता है अपने अंदर से, मैं हर चीज़ से डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ, मेरे चारों तरफ कितनी भी ज़्यादा सुंदर चीज़ हो पर मैं हर चीज़ से डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ, मैं अपने चारों तरफ की ब्यूटी को बिल्कुल नहीं देख पा रहा हूँ, मैं काफ़ी ज़्यादा इमोशनल फील कर रहा हूँ। एक लाइन है, the line a grief without a pang, void dark and drear, a stifled drowsy unimpassioned grief, describe the hole that the speaker feels inside when he sees example of the beauty of nature that used to stir the greatest emotion for the speaker. तो वो आगे क्या कहते हैं कि एक पंक्ति है अनइम्पैशन ग्रीफ वाली, तो वो उसमें क्या कहते हैं कि मैं ऐसा फील करता हूँ कि जो प्रकृति है उसकी सुंदरता भी कुछ भी नहीं है जब मैं इस दुख में जी रहा हूँ। उसके बाद वो बात करते हैं थर्ड स्टेंजा में कॉलरिज एक सिंबोलिज्म यूज करते हैं रीडर के साथ कि वो स्पीकर की फीलिंग्स को समझे, यानी कि वो क्या कहते हैं, वो रीडर्स को बोलते हैं कि स्पीकर की मनोदशा को समझो, उनकी सहायता करो ताकि उनका जो जुनून है वो वापस आए। वो कहते हैं though I should gaze forever on that green light that lingers in the west, the line of stanza introduce a green light that Coleridge uses to symbolize the hope that still exist inside of the speaker. तो जहाँ यहाँ पे ग्रीन लाइट है वो किसको डिनोट कर रही है, वो एक हरी रोशनी का परिचय देती है जिसका उपयोग कॉलरिज क्या कर रहे हैं, कॉलरिज सिंबलाइज कर रहे हैं कि वो एक आशा का प्रतीक है जिससे एक आशा है जो स्पीकर के अंदर अब तक है। फिर वो फोर्थ स्टेंजा में कह रहे हैं, स्पीकर है वो क्या कहता है कि वो अपनी प्रेमिका को ये स्टेंजा डिनोट करता है और कहता है कि उन्हें काफी दुख मिला, काफी निराशा हुई, लेकिन उसके बावजूद भी वो कहते हैं कि मैं स्वीकार करता हूँ कि जो खुशी मिलती है वो दिल से मिलती है, भले ही जो पास्ट रहा उसमें जो स्पीकर है उनकी खुशी का सोर्स उनकी वो प्रेमिका ही रही हो, लेकिन अब जो नेचर है वो भी उन्हें खुशी दे रहा है और अब वो भी उनके अंतरात्मा को प्रभावित कर रहा है और उनकी आत्मा को शांति दे रहा है। फिर फिफ्थ स्टेंजा की बात करें तो वो फिर कहते हैं कि इनर जॉय ट्रू जॉय, यानी कि आंतरिक आनंद और सच्चा आनंद, is found in the most virtuous among us, वो सबसे ज्यादा अच्छे और गुणी लोगों में पाया जाता है। According to speaker, joy is experience by those who remain pure like the woman that he love. वो कहते हैं आनंद का अनुभव उन लोगों को होता है जो पवित्र रहते हैं। और फिर वो सिंबलाइज करते हुए क्या कहते हैं कि वो उस महिला की तरह जैसे वो महिला से प्रेम करते थे। जॉय वर्चुअस लेडी, खुशी गुणी महिला। Joy that ne'er was given save to the pure and in the purest hour, inner joy is felt by those who are the purest of earth. वो कहते हैं कि वो आनंद जो कभी नहीं दिया गया शुद्ध लोगों को छोड़कर उनके प्योरेस्ट आवर में, तो आंतरिक आनंद उन लोगों द्वारा महसूस किया जाता है जो कि दिल से बहुत ज्यादा प्योर होते हैं। सिक्स स्टेंजा में वो कहते हैं through the speaker recognise where true joy may be found. In stanza six the speaker revisit his own hopelessness and depression. वो आगे क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि स्पीकर कहता है मैं पहचानता हूँ कि जो ट्रू जॉय है वो कहाँ मिलता है। फिर उसके बाद वो सिक्स स्टेंजा में अपने डिप्रेशन और अपनी होपलेसनेस को दोबारा से देखता है। But now affliction bow me down to earth, no care I that they rob me of my mirth. The speaker admits in these line in stanza six that he has lost all of his mirth और his जॉयस। तो क्या कहते हैं, अब जो ये कष्ट है वो मुझे इस अर्थ पे झुका रहे हैं, अब मुझे कोई परवाह नहीं कि कोई भी मेरी खुशियां छीन ले। वो स्वीकार कर रहे हैं स्टेंजा सिक्स में कि अब उनके पास जितनी भी खुशी थी, जितने भी आनंद था, सब कुछ उन्होंने खो दिया है। स्टेंजा सेवन में वो क्या कहते हैं कि वो कॉलरिज की पोएम का एक क्लाइमेक्स है। The intensity escalates in this stanza, the way that despair the speaker feels has increased intensity until the speaker describe reaching a peak and now moans low in bitter grief and fear and now scream loud and hopes to make her mother hear. तो वो क्या कहते हैं आगे, क्या मुझे महसूस होने लग गया है कि निराशा तब और ज्यादा बढ़ जाती है, वो इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि अब मैं उसका वर्णन भी नहीं कर सकता। और अब जो ये दुख हैं, जो ये आवाजें हैं जो डर से कपकपा रही हैं, अब वो जोर से चिल्लाती हैं और अपनी माँ को सुनाने की आशा करती है कि वो अपनी माँ को अपनी आवाजें ये चीखें सुना सके। स्टेंजा एट की बात करें तो speaker tone changes from the intensity in stanza seven and calms in stanza eight when the speaker hopes for peace and joy for the woman that he love shown in the following line from stanza eight, joy lift her spirit, joy attune her voice. तो वो क्या कहते हैं कि उनकी टोन सेवन स्टेंजा में होती है, अब वो थोड़ी सी बदल जाती है, वो थोड़े से काम हो जाते हैं और उस महिला के लिए काफी ज्यादा शांति और खुशी की उम्मीद करते हैं जिससे वो प्यार करते हैं। तो अब अगर हम इस पोएम का एनालिसिस करें तो वो क्या है, तो नॉर्मल सी चीज़ है। वो इसमें क्या कह रहे हैं कि जो ये पोएम है जिसे किसने लिखा है, डिजेक्शन एंड ऑन, जो कॉलरिज ने कंपोज करी है, वो एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट यानी कि वो एक लेडी को रेफर कर रहे हैं पोएम जिससे वो बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। उन्होंने इस पोएम को एज अ जो मैन का रिलेशनशिप है नेचर के साथ, यही इसकी एक मैच्योर थीम है। क्यों? क्योंकि जो रोमांटिक पोएट्स होते थे वो नेचर को काफी ज्यादा ब्यूटीफुल और पावरफुल फोर्स मानते थे लाइफ का, नेचर से काफी ज्यादा प्यार करते थे। और हमने जितनी भी रोमांटिक पोएम अब तक पढ़ी आपको वो सारी पता चल गई होगी कि वो सारी नेचर से रिलेटेड ही है। एक थीम तो नेचर ही हो गई और दूसरी थीम जो हमें इसमें पता चली वो क्या है, थीम ऑफ हार्ट ब्रेक। तो इसमें वो दिखाते हैं कि स्पीकर जिससे प्यार करता है उनसे उनकी शादी नहीं होती, वो लेडी को एंड तक प्यार करता रहता है, उसके बाद वो डिप्रेशन में भी चला जाता है उनके रिजेक्शन से, बट वो यही चाहता है एंड में कि उस लेडी को सब कुछ मिले, सारी खुशियां मिले और सैडनेस उससे दूर हो जाए। तो in conclude we can say that कि a poem that Samuel Taylor Coleridge wrote while married to one woman but in love with another woman, कि उनकी शादी तो किसी और से हुई बट उन्हें सच में प्यार किसी और से था। तो वो दिल से चाहते थे कि उस लड़की को सारी खुशियां मिले, लेकिन उसको तो खुशियां मिलती हैं लेकिन जो स्पीकर होता है वो खुशी को फील नहीं कर पाता और वो धीरे-धीरे डिप्रेशन में चला जाता है और उसके बाद वो इस पोएम को लिखना शुरू करता है। तो यही थी आपकी डिजेक्शन एंड ऑड।
तो यूनिट टू को अगर हम देखें तो यूनिट टू में हमें हमारे दो पॉइंट्स पढ़ने हैं। फर्स्ट पीबी शैली, जिनकी हमें ode to the west wind, और सेकंड है ओजीमेंडियास पढ़ना है। और उसके बाद सेकंड पॉइंट है हमारे पास जॉन किट्स, जिनका ode to a nightingale, ode on a Grecian urn, ode to autumn. तीन पोएम हमें इनकी पढ़नी है। यहाँ पर एक वर्ड है ऑड, तो ऑड जब हम किसी स्पेसिफिक चीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं या पूरी पोएम उसी चीज़ पर बेस्ड होती है स्पेशल किसी थिंग के लिए, तो उसे ऑड कहते हैं। जैसा कि ऑड टू वेस्ट विंड में हमें सिर्फ वेस्ट विंड की बात करनी है, जो हवा चलती है पश्चिम से। उसके अलावा ऑड टू अ नाइटिंगल में हमें उस बुलबुल की बात करनी है, सिर्फ बुलबुल की इसमें बात हो रही है ज़्यादातर, तो इसीलिए ये कहा गया है। फिर ऐसे ही ऑड ऑन ग्रीशियन अर्न में हमें उस कलश की बात करनी है, जो कि मैं आपको आगे पढ़ाऊंगी तो आपको समझ आएगा। तो ऐसे ही जब कोई स्पेसिफिक चीज़ की बात करता है कोई भी पोएम में, तो ऑड यूज़ करते हैं उसके लिए। तो यहाँ हम बिना टाइम वेस्ट करे फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, the ode to the west wind unfolds a process of development in which the voice of the poet moves from solitary subjectivity to a social discourse, discuss. तो इसमें क्या पूछा गया है कि जो the ode to west wind है, ये विकास की मतलब जो डेवलपमेंट हो रहा है उसकी एक प्रोसेस को, उसकी एक प्रक्रिया को उजागर कर रहा है। तो वह आगे पूछ रहा है कि कवि ने जो इसमें बातें कही हैं वो किस तरीके से हमारे सोशल डिस्कोर्स है उसको उजागर करती हैं, तो इसके बारे में हमें बात करनी है। देखो सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा सा एक समरी दे देती हूँ ऑड टू वेस्ट विंड की कि ये पोएम जो है वो किस वे में है या क्या मतलब इस पोएम के अंदर है। जो स्पीकर है या जो पोएट है वो वेस्ट विंड को ना वाइल्ड विंड मानता है, यानी कि जंगली हवा मानता है। और मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता देती हूँ। तो वो सबसे पहले क्या बोलता है कि जो ये वेस्ट विंड चलती है, जो ये जंगली हवा चलती है, ये सबसे पहले तो जो पत्तियां होती हैं उनको बिखेर देती हैं, उनको फैला देती हैं, और उसके बाद जो नए नए बीज होते हैं उनको कहीं ना कहीं गिरा देती है, जिससे क्या होता है जब वो आपका स्प्रिंग सीजन आता है तो वो उन बीजों से पौधे निकलते हैं। तो इसमें जो विंड है उसे एक तरीके से प्रिजर्वर भी दिखाया है कि देखो वो बीज को इधर उधर फेंकती है तो वहाँ पौधे निकलते हैं, तो वो एक अच्छी चीज़ है। और एक तरीके से उसे डिस्ट्रॉयर भी दिखाया है कि वो इतनी तेज हवा चलती है कि बहुत सारे जो पत्ते होते हैं वो टूट के नीचे बिखर जाते हैं। इसके बाद सबसे पहले तो उन्होंने ये पत्ते और सीड्स की बात की है, लीव्स और सीड्स की। उसके बाद वो किसकी बात करते हैं, वो कहता है कि साल खत्म होने वाला तो ऐसा लगता है कि ये कोई शोक गीत, जब कोई मर जाता है तो हम शोक गीत गाते हैं ना, तो वो उसको आइडेंटिफाई करता है कि ऐसा लग रहा है कि ये कोई शोक गीत गा रहा है। फिर उसके बाद आगे चल के जब हम आगे वाले स्टेंजाज में जाते हैं तो जो पोइट है वो किसकी बात करता है, वो बादलों की बात करता है। वो कहता है जब वेस्ट विंड चलती है ना तो जो बादल होते हैं वो बहुत दूर दूर तक फैल जाते हैं। फिर ऐसे ही वो बादलों की क्वालिटीज बताता है इसके अंदर। फिर हम अगर आगे वाले स्टेंजा की बात करते हैं तो आगे वाले स्टेंजा में वो क्या बताते हैं, वो बात करते हैं समुद्र की। वो कहते हैं कि वैसे समुद्र सामान्य रहता है, उस पर कोई हलचल नहीं होती, लेकिन जैसे ही वेस्ट विंड चलती है तो वैसे ही समुद्र में तूफान आ जाता है, हलचल मचनी शुरू हो जाती है, तो वो इसकी पीसफुलनेस को भी भंग कर देती है। तो इस तरीके से कवि ये सारी चीज़ें दिखाता है। लीफ, सीड, क्लाउड हो गया आपका, सीज, ओशियन, इनके द्वारा। फिर एट द एंड जब इस पोएम को कंक्लूड कर रहा है कवि, तो वो अपने आप को बहुत ज़्यादा दुखी दिखा रहा है, डिप्रेस दिखा रहा है, और वो इस वेस्ट विंड से प्रे कर रहा है, वो उससे प्रार्थना कर रहा है कि काश मैं भी पत्तों की तरह होता तो तुम मुझे अपने साथ ले जाती, काश मैं बादलों की तरह होता तो इतनी तेज हवा चलती कि मैं भी तुम्हारे साथ उड़ जाता, या फिर काश मैं समुद्र की तरह ही होता कि तुम मुझे अपने साथ बहाकर ले जाती। तो वो अपने अंदर की एक बात कर रहा है और वो क्या कह रहे हैं कि अगर अर्थ पे रह रहा है तो बहुत सारी चीजों से सफर कर रहा है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में रह रहा है, तो काश उसकी डिजायर्स पूरे हो पाते और वो भी इस तरीके से वेस्ट विंड के साथ चला जाता इस ह्यूमन लाइफ को छोड़ के। तो इस तरीके से ये इसमें बात करता है। ये जस्ट मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया है पोएम का, वैसे पोएम काफी ज्यादा डीप है तो आप लोग पढ़ सकते हो। तो अब इस क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो अब जैसा कि मैंने आपको पोएम बताई दी है, एक ओवरव्यू दे दिया, तो उससे आपको पता चलेगा ये किस तरीके से सोशली चैलेंजेस को दिखा रही है। तभी तो वो एक सोशल डिस्कोर्स को ही दिखा रही है, तभी तो जो पोइट्स होता है वो अपनी वॉइस में ये रिफ्लेक्ट करता है कि वो कितना ज़्यादा यहाँ से सफ़र कर रहा है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं, The initial stanzas of the poem are marked by poet's solitary communion with the west wind, symbolizing his individual struggle and aspiration. तो इसमें यही दिखाया गया है कि अगर हम जो हमारी पोएम है उसकी अगर हम इनिशियल स्टेंजास की, जब शुरू शुरू के स्टेंजा की बात करें तो उसमें दिखाया गया है कि वह हवा के साथ एक नॉर्मल कन्वर्सेशन कर रहा है कि तुम ये करती हो वो करती हो, बट एट द एंड धीरे धीरे वो अपने स्ट्रगल को भी बताने लगता है, फिर अपनी एस्पिरेशंस भी बताता है। उसके बाद वो क्या कहता है, the wind a powerful force of nature, कि जो हवा है वो प्रकृति की बहुत ज्यादा मतलब एकदम शक्तिशाली शक्ति है। Becomes a metaphor for the poet's desire for renewal and change. तो ये पोइट के लिए एक इच्छा बन जाती है या उसके लिए एक डिजायर लेकर आती है कि अब उसे अपने अंदर कुछ चेंज करना चाहिए, अपने उस दुख से निकलना चाहिए। Shelley vivid description evoke a deeply personal connection as the poet addresses the wind with a sense of urgency and longing. तो इसमें जो शैली है वो क्या दिखाना चाहती है, वो एक संबंध होता है, वो उसको उजागर कर रही है, वो उसको आइडेंटिफाई कर रही है कि कैसे जो कवि है वो विंड को एड्रेस कर रहा है, अपनी चीजें बता रहा है, उसे किस तरीके से भावनाओं में बहकर उसे सब कुछ ये बता रहा है। The poet voice transcends its initial solace, embracing a broader spectrum of human experience. The west wind transform from a mere backdrop to a catalyst for change, symbolizing the poet's aspiration, societal transformation. तो वो इसमें आगे क्या बात करती हैं, वो इसमें बात करती हैं कि जैसे जैसे धीरे धीरे जब हम कविता आगे पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं तो पोइट की जो थिंकिंग है उसमें बदलाव होता है। पहले तो वो वेस्ट विंड को जंगली कह रहा होता है, फिर वो कहता है कि चलो ये एक प्रिजर्व वाला काम भी करती है कि सीड्स को भाई इधर उधर बिखेर देती है तो स्प्रिंग में उसमें फल पेड़ पौधे उग जाते हैं। फिर वो आगे ये कहता है कि वो बादलों को बिखेर देती है, समुद्र में हलचल पैदा कर देती है। लेकिन अब जब आप आगे आगे जाओगे तो उसकी जो थिंकिंग है वो बदलती जाती है और एट द एंड वो भी क्या प्रार्थना करता है, वो भी यही कहता है काश मैं भी ऐसा होता तो तुम मुझमें एक चेंज लेकर आती और मैं भी तुम्हारे साथ ऐसे बह जाता। तो यहीं से हमें पता चलता है कि उसके जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो धीरे धीरे होती रहती है। तो at the end in conclusion we can say that कि जो वेस्ट विंड है शैली की वो एक मास्टरफुली अनफोल्ड्स है जिसमें उसने बेस्ट दिया है अपना। वो सोशल डिस्कोर्स को दिखाती है कि कैसे एक ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ह्यूमन एक्सपीरियंसेस को बताती है, एक जर्नी बताती है ह्यूमन एक्सपीरियंसेस की। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम अपना देखते हैं इसी के और में जो है, overall the course of Keats development might be partly described as the gradually cumulative loss of confidence in the merely visionary imagination discuss. तो इसमें हमें क्या बताना है कि जो कीट्स है, जॉन कीट्स जो हैं, उनकी जो पोएम्स होते हैं या जो उनका पाठ्यक्रम है उसमें इमेजिनेशन तो है, उनकी विजनरी इमेजिनेशन है, लेकिन जो उनकी इमेजिनेशन है वो धीरे धीरे जो उनका कॉन्फिडेंस लेवल है उसको कम करती जा रही है, उसको लॉस करती जा रही है। तो ये हमें बताना है। तो इसमें हमें हमारे दोनों उसको पढ़ना पड़ेगा, पोएम को, द ग्रेशियन अर्न को और ऑड्स टू नाइटिंगेल को। इस क्वेश्चन को हम बाद में करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले हम अपना Keats Ode to Nightingale explores the tension between the poet's flight of imagination and reality, discuss. तो इसमें हमें क्या बताना है कि जो ऑड टू ए नाइटिंगेल है जो जॉन कीट्स द्वारा लिखी गई है, उसमें जो कवि की इमेजिनेशन है वो काफी ज्यादा है और जो एक्चुअल थिंग है, जो रियलिटी है, इन दोनों के बीच एक टेंशन सी क्रिएट हो रही है, तो उसे एक्सप्लोर करना है। तो उससे पहले हम एक बार अपना ये पढ़ लेते हैं, ये पोएम क्या है, मैं आपको एक समरी टाइप बता देती हूँ, आप सुन लो, ताकि इससे रिलेटेड कोई और भी क्वेश्चन आए तो आप कर सकते हो। तो देखो, इस पोएम की जो स्टार्टिंग होती है, जो इस कविता की शुरुआत होती है, वो कैसे होती है कि जो स्पीकर है वो एक बहुत अंधेरे जंगल में खड़ा है और वो खड़ा है लेकिन खड़े खड़े उसके कानों में किसकी आवाज आ रही है, बुलबुल की आवाज आ रही है। नाइटिंगेल बुलबुल को ही बोलते हैं, तो बुलबुल की आवाज आ रही है जो कि एक बहुत सुंदर सा कोई गाना गा रही है और वो उस गाने को सुन रहा है खड़े खड़े। अब इस पोएम में पोएट द्वारा दिखाया गया है, वो क्या दिखाया गया है कि जो टाइम, डेथ, ब्यूटी, नेचर और जो ह्यूमन को प्रॉब्लम्स होती है, जो उन्हें कष्ट वगैरह मिलते हैं, ये पोएम उन सबको दिखाती है। अब क्या हुआ, जो पोएट था हमारा वो इन सारे चीजों से परेशान था, ह्यूमन टेंशन, डेथ, लाइफ के सफरिंग, इन सबसे परेशान था। लेकिन जब उसने बुलबुल का गाना सुना, बुलबुल के गाने में उसने एक सुकून पाया, उसने एकदम ऐसा महसूस किया कि पता नहीं क्या टेंशन उससे दूर हो गई है और उसे आगे जाके ऐसा लगने लगा कि जो बुलबुल है और जो उसका गाना है वो उसके साथ जुड़े हुए हैं। लेकिन अब क्या होता है कि कुछ टाइम बाद जब वो बुलबुल होती है वो उड़ जाती है। तो अब वो सोचता है कि जो मैंने ये गाना सुना वो सच में क्या एक्चुअल था या फिर मेरा कोई वहम था कि मैं खुद को सुकून देना चाह रहा हूँ, तो क्या ये मेरा कोई वहम था। शुरुआत में क्या होता है, जो स्पीकर है वो अपने दिल का दर्द बताता है, लेकिन जैसे ही वो इस गाने को सुनता है तो उसका जो दिल होता है वो खुशी से तड़पता है, उसको एक दवा सी महसूस होती है जैसे किसी ने उसे मेडिसिन दी हो। उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे उसने एक पौधे का नाम है इस पोयम में, एक हेमलॉक पौधा होता है वो बहुत जहरीला होता है, तो ऐसा लगता है कि जैसे उसने अभी अभी उस जहरीले हेमलॉक पौधे से किसी भी तरीके का कोई अफीम का नशा किया हो, या फिर वो एक इसमें एक लेक का नाम है लेथे करके, तो वो ऐसी लेक है अगर उस नदी में कोई गिरता है तो वो सब कुछ भूल जाता है। तो उसे ऐसा एहसास हो रहा है कि या तो मैंने कोई हेमलॉक पौधे से कोई जहर, कोई अफीम सूंघ लिया है कि मैं सब कुछ भूल गया हूँ, या फिर मैं उस लेथे नदी के पानी में गिर गया हूँ जिसमें मैं सब कुछ भूल गया। तो वो क्या कर रहा है कि जब से उसने बुलबुल का गाना सुना है, जो उसने मधुर गीत सुना है, तो वो उसके दिल में जो भावनाएं, जो इमोशन उभरे हैं, वो उसकी बात कर रहा है। वो कहता है कि जो ये चिड़िया होती है ये कितनी सुंदर होती है, ये दुनिया से कितना दूर रहती है, अलग रहती है। उसके बाद वो आगे अपने जीवन के दुख को बताता है कि जीवन में उसे कितनी निराशाएं मिली हैं, बहुत ज्यादा, मतलब उसने इस पोएम में अपने दुख को बताया है। और वो कहता भी है कि जब मैंने ये पोएम लिखी तो मेरा जो हृदय था वो दुख से भर गया था। क्यों? क्योंकि उसी टाइम उन्होंने अपने एक भाई को खोया था और जो दूसरे भाई थे वो विदेश चले गए थे, तो वो काफी ज्यादा सफर कर रहे थे अपनी लाइफ से। तो इसीलिए उन्होंने ये ऑड टू नाइटिंगेल लिखा, ये बुलबुल का गीत लिखा। कवि एट द एंड क्या कहता है कि मैं बुलबुल के साथ उसी धुंधले जंगल में गायब हो जाना चाहता हूँ, वहीं मिट जाना चाहता हूँ जहाँ वो बुलबुल गाते गाते चली गई। जो पोएट है वो भी संसार के सारे दुख, चिंता, जो भी ये बुढ़ापा होता है, जो भी कष्ट, प्रॉब्लम, ये सब कुछ होता है, उन सबको भूल जाना चाहता है, वहां से निकल जाना चाहता है। वो आगे क्या कहता है कि वो बुलबुल से बात करता है और वो उड़ने के लिए कहता है, क्यों? ताकि वो उसका पीछा कर सके। और वो एक इमेजिनेशन करता है कि भाई मेरे पास भी पंख होंगे और मैं भी उन्हीं पंखों के साथ उड़ जाऊंगा। किसके साथ? बुलबुल के साथ। वो बुलबुल की पहचान कौन से पक्षी से करता है? एक ड्रॉइड पक्षी से करता है, जिसे पेड़ की ग्रीक देवी कहा जाता है, सिंबलाइज किया जाता है, उससे बात करता है। और वो क्या कहता है कि पक्षी का जो संगीत है वो अमर है, क्योंकि उसने उसे सुकून दिया है। क्यों? क्योंकि वो क्या कहता है कि जो बुलबुल की आवाज है, उस आवाज ने उसकी बेचैनी को, उसके तनाव को, उसके दुख को एकदम से हटा दिया, छीन लिया, सब कुछ उसे बहुत ज्यादा सुकून दे दिया। ऐसा लगा कि जैसे उसके दर्द पर वो जो बुलबुल का संगीत है उसने दवा का काम किया। वो आगे क्या कहता है कि जो भी मेरी बाहरी दुनिया है, जो भी मेरे दुख दर्द है, वो सब कुछ एकदम चले गए। मैंने एक पक्षी की कल्पना की और उसकी मधुर आवाज को सुना, जिससे मैं सब कुछ भूल गया। और वो स्टैंजा के आखिरी भाग में कहता है, जब कविता खत्म होने वाली है, तो वो क्या कहता है, वो कहता है कि बुलबुल और उसका जो मधुर गीत है वो अमर है, वो हमेशा, वो अतीत में भी थे, वो भविष्य में भी रहेंगे। क्यों? क्योंकि अतीत में भी किसी ना किसी राजा महाराजा, किसी भी सम्राट, किसानों ने, सबने उस गीत को सुना होगा, उसका आनंद लिया होगा। आज मैं भी ले रहा हूँ और आने वाले टाइम पे भविष्य में भी लोग इसे सुनेंगे। तो इसीलिए बुलबुल और उसका जो गीत है वो हमेशा अमर रहेगा। हालांकि वो ये भी कहता है कि कोई भी इमेजिनेशन की वजह से इन दुखों से, इन कष्टों से स्वयं को मुक्त नहीं कर सकता, लेकिन जो बुलबुल का संगीत है वो अमर रहेगा। और एंड में वो यही दिखाता है कि जो मैंने एक्सपीरियंस किया वो क्या है मुझे नहीं पता, ये एक सच्चा अनुभव था। मतलब कि वो हमें भी एक डाउट में छोड़ देता है कि जो मैंने ये सब सुना, ये इमेजिनेशन किया, वो सच में मैंने एक्सपीरियंस किया या फिर ये कोई मेरा सपना था। तो एट द एंड इसमें हम यही कह सकते हैं कि जो ये ऑड टू नाइटिंगेल है ये एक विजनरी पोयम भी है, कला को भी सिंबलाइज किया गया है, आर्ट को भी दिखाया गया है और हमें जो मैसेज दिया जा रहा है वो भी दिखाया जा रहा है कि जो हमारा जीवन है वो एक ना एक दिन एंड होगा। तो इस तरीके से हमारी ये ऑड टू नाइटिंगेल पोयम थी जो कि मैंने आपको बताई है। अब हम अपने क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि ऑड टू नाइटिंगेल जो है वो कल्पना है या फिर वास्तविकता है, दोनों के बीच एक टेंशन क्रिएट कर रही है। तो इसमें यही है, जो कवि है वो काफी ज्यादा सफर कर रहा था, जैसा कि इसमें भी मैंने बताया कि वो नाइटिंगेल के सॉन्ग को मेस्मराइज कर रहा था, और जो सबसे मेन बात है वो यही है, जैसे इसमें ओपनिंग स्टेंजा में बताया गया है कि वो कोयल के संगीत को सुन रहा था और वो क्या कह रहा था, अपने पीड़ा वगैरह को इसी गीत के सहारे बुला रहा था। अब यही चीज़ है कि जो उसकी जो दुनिया से भागने की जो चाहत है वो इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि अब वो एक ऐसी या तो इमेजिनेशन कर रहा है या एक्सपीरियंस कर रहा है, क्योंकि ये चीज़ दिखाई नहीं गई है, जॉन किट्स ने बताया नहीं है, लेकिन यही है कि वो लिमिटेशन बताता है मॉर्टेलिटी की, वो इमेजिनेशन बताता है, वो एक रियलिटी दिखा रहा है इस पोएम के अंदर कि ह्यूमन जो लाइफ होती है उसमें कितने पेन होते हैं, कितने क्लैशेस होते हैं। ये ह्यूमन जो लाइफ है इसे एक ना एक दिन खत्म होना ही है। इसी चीज को यहाँ पर क्या किया गया है, सिंबलाइज किया गया है। आपको पोएम समझ आ गई होगी, आप, अब आप इसके क्वेश्चन को कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shelley Ozymandias wipes out history and humanity in godless apocalypse that prefigures modern nihilism, analyse the poem in the light of the statement. तो अब इसमें आगे क्या बोला गया है कि जो शैली की ओज़िमेंडियाज है वो इतिहास और मानवता को मिटा देती है, गॉडलेस कर देती है, मतलब ईश्वर विहीनता में इतिहास और मानवता को मिटा देती है। तो कैसे, इसके लिए भी हमें इसकी पोएम को मैं आपको समराइज कर देती हूँ कि क्या है ये पोएम। अगर हम इसकी बात करें, देखो जो ओज़िमेंडियाज पोएम है वो मैं आपको यहाँ से पढ़ा देती हूँ। I met a traveller from an antique land who said to vast and trunkless lakes of stone sand in the desert. तो वो क्या कहते हैं, कवि कह रहा है कि मैं एक यात्री से मिला है जो किसी दूर देश से आया था। एंटिक्विप मतलब होता है काफी ज्यादा पुराना देश, काफी ज्यादा दूर देश। तो मैं एक ऐसे यात्री से मिला जो काफी ज्यादा दूर देश से आया था। उसने मुझे क्या बताया, उस ट्रेवलर ने कवि से कहा कि उसने रेगिस्तान में एक मूर्ति को देखा है। कैसी मूर्ति, जिसके दो बड़े बड़े पैर हैं लेकिन वो बिना धड़ की है, यानी कि उसका जो शरीर है वो वहाँ नहीं है। पत्थर से दो बड़े विशाल पैर तो खड़े हैं लेकिन जो मूर्ति का ऊपरी भाग है वो गायब है। Near them on the sand half sunk a shattered visage lies, whose front and wrinkled lip and sneer of cold command. वो आगे क्या कहता है कि मूर्ति का जो एक और हिस्सा है वो पास के ही रेत पर पड़ा हुआ मिला है, लेकिन वो टुकड़ों में टूट गया है और काफी ज्यादा क्षतिग्रस्त हो गया है। जैसा कि यहाँ पर ये पिक्चर आपको दिख रही है जो कि मैंने यहाँ पर लगाई है, तो यही दिखाया है कि ये पैर तो दिख रहे हैं लेकिन ये फेस जो है वो पास में ही रेत पर पड़ा है। उसके बाद वो क्या कहते हैं, जो वो मूर्ति है उसके चेहरे पर बहुत सारे व्रिंकल्स है, ऐसा लग रहा है कि वो बहुत ज्यादा नाराजगी में है और ऐसा लगता है कि वो अभी कोई कमांड देगा और उस कमांड को कंप्लीट करना पड़ेगा। Tell that its sculptor well those passion read which yet survive stamp on these lifeless things, the hand that mock them and the heart that fit. तो वो आगे क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि स्कल्प्टर ने इस चीज को पूरा वैसे ही उतारा है जैसे एक्चुअल में है, उसने बिल्कुल सेम वैसी नकल की है, ऐसा लगता है ये मूर्ति अभी उठ के बोलेगी। फिर वो कहता है कि जो मूर्ति बनाने वाला मूर्तिकार है वो जरूर इस मिस्र के राजा को बहुत ज्यादा अच्छे से जानता होगा, और वैसे ये जो ये मूर्ति बनी हुई है वो मिस्र के राजा रोमसेस की है, इसे ओजिमियांडीज भी कहते थे। तो वो यही कहते हैं कि ऐसा लगता है जो ये मूर्ति बनाने वाला मूर्तिकार है वो इन्हें बहुत अच्छे तरीके से जानता था तभी, और उसने इनके चेहरे पे जरूर ये सारे भाव को पढ़ा है, तभी वो उनकी प्रतिमा पर इतनी अच्छी जो नकल है, सेम वही कर पाए है। अब वो आगे कहता है, राजा भी मर गया और जिस मूर्तिकार ने इसे बनाया वो भी मर गया, लेकिन जो राजा का पत्थर दिल है उसने इन सारे भावों को पढ़ लिया था और इसीलिए ये आज चेहरे पर दिख रहा है। फिर आगे वो कहता है नेक्स्ट स्टेंजा में, and on the pedestal these word appear, और वहीं प्रतिमा के साथ ये शब्द लिखे थे, my name is Ozymandias kings of king. मेरा नाम क्या है? मेरा नाम ओजीमेंडियास है, मैं राजाओं का राजा हूँ। Look on my works ye mighty and disappear. वो कहता है मेरे कार्य को देखो, कुछ बहुत ज्यादा अच्छे हैं, कुछ बड़े हैं, कुछ छोटे हैं। Nothing beside remains round the decay, पर अब कुछ भी नहीं बचा है। Of the colossal wreck boundless and bare, the lawn and level stand stretch far away. तो वो आगे क्या कहते हैं कि अब कुछ भी नहीं बचा है, समय बीता, ये प्रतिमा भी टूट गई, इसके टुकड़े भी इधर उधर उस पूरे रेगिस्तान में फैले हुए हैं और ऐसा लग रहा है कि अब सबका अंत हो गया है, क्योंकि अब उस महान राजा ओजिमियांदास की जो उसकी मूर्ति है कहीं पे भी दिखाई नहीं देगी। तो इसमें भी किसको ऐड किया हुआ है, आपको क्या लग रहा है इसको पढ़ के? तो इसमें भी यही चीज दिखाई गई है, डेथ को ही सिंबलाइज किया गया है कि एक दिन ये सब कुछ खत्म हो जाएगा, कुछ भी परमानेंट नहीं है। तो यही है आपके इस क्वेश्चन में, वो यही सेम बात करता है। और इस पोएम की अगर इस सोनेट की, वैसे पोएम नहीं इसे सोनेट कहते हैं, और सोनेट किसे कहते हैं? 90% सोनेट वो होते हैं जो 14 लाइंस के होते हैं। 90% इसलिए कह रही हूँ क्योंकि कुछ एक्सेप्शनल केस भी होते हैं। अब इसकी थीम की बात करें तो इसमें लव, ब्यूटी को सर्व किया गया है, इसमें आयरनी भी की गई है। जो इंस्क्रिप्शन पे लिखा है लुक ऑन माय वर्क्स ये माइटी एंड डिसअपेयर्ड, ये एक आयरनी को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। कैसे ये बता रहे हैं जो ओजिमियांडियाज एम्पायर था वो काफी ज्यादा अच्छा था, उसने अच्छे काम भी करे, उसने बुरे काम भी किए, लेकिन अब कुछ भी नहीं बचा है, टाइम के साथ सब कुछ खत्म हो जाता है। तो ये भी मैंने पोएम बता दी, बाकी आप इस क्वेश्चन को रीड आउट कर लेना, कुछ प्रॉब्लम होती है तो हम कमेंट सेक्शन में मिलेंगे तो आप बात कर सकते हो। सेंट्रल थीम जॉन कीट्स की और टू नाइटेंगल की, तो ये पोएम मैंने आपको बता दी है, तो आपको अब इसकी सेंट्रल थीम पता ही चल गई होगी कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं। वो लाइफ के सफरिंग को डिस्क्राइब कर रहे हैं, लाइफ की इम्पेरमेनेंस को डिफाइन कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने बुलबुल को एक सिंबल माना है, कौन सी ब्यूटी का, एटर्नल ब्यूटी का, जो उन्हें क्या देती है, एक गीत देती है जिससे उनको सुकून मिलता है। इसकी सेंट्रल थीम मैं आपको बता ही चुकी हूँ। इसकी जो थीम है और जो ये पोएम है किस चीज पर कंट्रास्ट कर रही है, जो हार्श रियलिटीज है मॉर्टेलिटी की, तो वो इसको आइडेंटिफाई कर रही है। तो ये पोएम मैं आपको बता ही चुकी हूँ, तो आप इसको एक बार देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does Keats explore the idea of immortality in his ode on a Grecian urn. तो अगर हम इसकी बात करें, जो ode to an Grecian urn है, इसकी अगर हम बात करते हैं तो हम देखेंगे कि किस बारे में बात करता है। देखो आपको ये एक कलश दिख रहा होगा, तो ये ग्रीशियन अर्न मतलब ग्रीस का एक कलश है, उसकी बात कर रहे हैं। तो इसमें मैं आपको इसकी भी एक बार समरी बता देती हूँ, फिर आपको पता चल जाएगा कि इसमें इमॉर्टैलिटी का आइडिया है या नहीं है, फिर आप ये खुद कर पाओगे। जो स्पीकर है वो कलश को देखते हुए वो क्या कहता है कि कलश को देखते हुए कहते हैं कि ये बहुत ज्यादा साफ सुथरा और बहुत ज्यादा प्यारा लग रहा है। वो इस तरीके से शुरुआत करता है, वो ऐसे कहता है कि ये एकदम कलश ऐसा लग रहा है जैसा कि यहाँ पे एक लाइन भी है, अनरेविश्ड ब्राइड ऑफ क्वाइटनेस, एक ऐसी दुल्हन जिसे अब तक उसके जो हस्बैंड है उसने टच ना किया हो, इतना प्योर लग रहा है ये कलश। फिर वो इस तरीके से इसकी तारीफ करने के बाद आगे स्टेंजा में बढ़ता है। वो कहता है कि जो ये कलश पर चित्र बने हुए हैं जो आपको भी दिख रहे होंगे, तो वो कहता है कि जो ये कलश पर चित्र बने हुए हैं ऐसा लग रहा है कि ये चित्र कोई कहानियां बता रहे हैं। इन आकृतियों में मनुष्य को देखता है, जैसा कि आपको भी इस पिक्चर में दिख रहा है कि ह्यूमन बींग्स ही हैं। तो वो कहता है कि मैं इन मनुष्य को देखता हूँ, ये मनुष्य है या फिर कोई देवता है। वो सवाल करता है कि ये कोई ह्यूमन बींग्स है या कोई देवता बने हैं, क्या ये ग्रीस के कौन से हिस्से में रहते थे, कौन से हिस्से के हैं। वो आगे इसी तरीके से सवाल करता रहता है। फिर वो करता है कि जो ये चित्र बने हुए हैं क्या ये कोई सेलिब्रेशन कर रहे हैं, क्या ये कोई संगीत बजा रहे हैं। वो कहता है कि कलश पर हम संगीत तो सुन नहीं सकते, बट इस संगीत की वो फिर भी तारीफ करता है, कहता है कि सुंदर लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि ये जो ये कलश है, जो इस पे चित्र बने हुए हैं, ये पाइपों को बजा रहे हैं या फिर ये किसी को श्रद्धांजलि दे रहे हैं। तो इस तरीके से वो बात करता है। पूरी जो ये पोएम है ये कलश पे ही बेस्ड है। वो इससे धीरे धीरे बात करता है। वो कहता है कि कलश पर पेड़ बने हुए हैं, ऐसा लग रहा है कि पेड़ों के नीचे एक युवा बैठा हुआ है। वो ध्यान से एक पिक्चर को देखते हुए कहता है कि ऐसा लग रहा है कि एक पेड़ बना और पेड़ों के नीचे एक युवा बैठा हुआ है। वो कहता है आगे कि ऐसा लगता है कि वो कलश पर ही जम गया है। क्यों? क्योंकि पेड़ कभी भी अपने पत्ते ऐसे तो नहीं गिराएंगे। तो फिर वो आगे ध्यान से देखता है कलश में, फिर कलश में आगे ध्यान से देखता है, उसे दिखता है कि कोई दो यंग कपल्स बैठे हुए हैं। वो कहता है कि दिख तो ऐसा रहा है कि वो एक दूसरे को किस कर रहे हैं, लेकिन ऐसा एक्चुअल में नहीं है। लेकिन वो पोएट फिर उन्हें कहता है कि तुम लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, तुम एक दूसरे से हमेशा प्यार करोगे, चाहे तुम एक दूसरे को किस कर पाओ या फिर नहीं, तो इससे तुम्हारे प्यार की जो खूबसूरती है वो बढ़ेगी। तो ऐसे ही ये बात करता रहता है, करता रहता है। फिर वो पेड़ों को भी कहता है कि तुम्हें कभी भी अपनी पत्तियों को खोना नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि तुम इस कलश पे बनी हुई हो, तुम कभी भी अपनी इन पत्तियों को खोओगी नहीं, कभी ना तुम्हें वसंत को अलविदा कहना पड़ेगा। तो वो इस तरीके से उस पाइपर से, पेड़ से, कपल से, उनको देख देख के कुछ ना कुछ बात करता रहता है। जो ये शहर इस पे बना हुआ है कोई नहीं बता सकता कि ये शहर कौन सा है, ये शहर खाली है या ये शहर भरा हुआ है, कौन यहाँ पर है कौन यहाँ पर नहीं है। परंतु अंत में वो यही कहता है कलश पे जो ब्यूटी बनी हुई है वो ट्रुथ है, वो वास्तव में है, वो दिख रहा है, लेकिन ऐसा एक्चुअल में नहीं होता है। तो इसी चीज को बताता है। ऐसा लगता है कि जब ये बना था तो उस पीढ़ी के सभी लोगों की मृत्यु हो गई है, लेकिन ये कलश अभी भी रहेगा। ये कब बना होगा लेकिन ये कलश अभी भी रहेगा, लोग इसे अभी भी देख पाएंगे। तो वो यही बात बताता है इसके अंदर। ये पूरी जो पोएम है इस कलश पर ही बेस्ड है। इसके आगे ये इसमें जो मृत्यु होती है उसको इसकी थीम मानता है। क्यों? क्योंकि वो कहता है जो डेथ है वो इस पोएट को, वो स्पीकर को काफी ज्यादा परेशान कर रही होती है, काफी ज्यादा उसे इस चीज पे स्ट्रेस होता है। तो वो यही कहता है कि कलश जो है वो स्थायी है, वो परमानेंट है, वो जमा ही रहेगा, उसे कुछ नहीं हो सकता, चाहे उसे बनाने वाला मर जाए, जब तक वो खुद टूटेगा फूटेगा नहीं तब तक तो वो हमेशा ही एक्चुअल का ही है। तो इसी की चीज की वो बात करता है इसमें, किसकी? इमोर्टैलिटी की करता है, अमरता की इसके अंदर बात करता है। तो यही थी आपकी Cretion and urn poem. Next question, in Ode to Autumn by John Keats, how does the poet depict the season and its significance? तो ये तो नॉर्मल सा क्वेश्चन आया है।
जॉन किट्स ने एक पोएम लिखी थी आपकी autumn, odd to an autumn, जिसमें वो ऑटम की बात करता है। तो ये पोएम भी काफी ज्यादा बड़ी है, लेकिन वो इस सीजन का, इसकी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस बताता है। तो देखो जो ये ऑड टू ऑटम पोएम है वो एक लिरिकल सेलिब्रेशन है उस सीजन का, तारीफ करता है ऑटम के सीजन की। तो वो शुरू ही ऐसे करता है कि जो हल्का हल्के कोहरे का मौसम आता है तो इसमें जो फल वगैरह हैं ये मिठास से भर जाते हैं। इसके आगे वो एक लाइन कहता है, close bosom friend of the maturing sun. वो ऑटम को सूरज का भाई बताता है, एकदम जिगरी दोस्त बताता है। सूरज के साथ मिलकर वो योजना बताता है कि इन पेड़ पौधों को, इन फल फूलों को कैसे हम रस से भर दें। और इस पोएम के अंदर वो सिर्फ और सिर्फ ऑटम की तारीफ करता है। वो यही कहता है कि इस मौसम के अंदर जो कद्दू है वो काफी ज्यादा बड़ा बन जाता है, अखरोट को पका दिया जाता है, कलियां खिलती हैं, मधुमक्खी फूलों से रस पीती है, अपना छत्ता बनाती है और इतना छत्ता बना लेती है कि वो गर्मी तक खत्म ही नहीं होता, बल्कि गर्मी तक वो लबालब शहद से भर जाता है। तो ऑटम की यही इंपॉर्टेंस इस पोएम के अंदर बताई गई है। इस पोएम के अंदर एक टाइम का मैसेज दिया गया है कि लाइफ एंड होने तक भी काफी ज्यादा प्रोग्रेस करती रहती है, काफी ज्यादा जो चेंजेस है वो आते रहते हैं। जैसे कि अगर गर्मी में हमें गर्म हवा मिलती है तो आगे ऑटम के मौसम में हमें सर्द हवाएं मिलती हैं। तो इसमें नेचर दिखाया गया है लाइफ का एक, कि स्टेप बाय स्टेप हमारी ह्यूमन की लाइफ भी ऐसे बदलती रहती है, है ना। जैसे चार मौसम होते हैं वैसे हमारी भी लाइफ के स्टेजेस होती हैं, कभी दुख, कभी कोई तकलीफ, कभी खुश हैं हम। तो वो इसी चीज को हाईलाइट करता है। ऑटम में बर्थ भी होता है, ग्रोथ भी होती है, कुछ चीजें खत्म भी होती हैं, कुछ समर के लिए अपने शहद को बनाते हैं, जैसे कि मधुमक्खी का इसमें एग्जाम्पल दिया गया। तो जो ये पोयम है वो सेलिब्रेशन की ही पोयम है। तो इस तरीके से हमने हमारे सेकंड पार्ट को भी पूरा कर लिया है। बाकी एक क्वेश्चन मैंने बीच में छोड़ा था, वो क्वेश्चन यही था जो कि पोयम बताई थी। तो इसमें यही बोला गया था कि जो किट्स लिखते हैं तो वो विजनरी इमेजिनेशन होता है, फैक्चुअल होता है, वो किस चीज को दिखाते हैं। जो कीट्स की अर्ली पोएट्री होती थी, जैसे एंडिमियन जैसे वर्क्स जो उनका है, ये एंडिमियन जो उनका वर्क है, तो उसमें वो अपनी विजनरी इमेजिनेशन को सेलिब्रेट करते हैं, वो ब्यूटी को रिवील करते हैं, इमेजिनेशन को रिवील करते हैं, वो जो लाइफ की ऐसी रियलिटीज होती है जो अनटच्ड होती है उन्हें दिखाते हैं। लेकिन वहीं अगर हम उनके आगे वर्क की बात करें, जैसे कि ऑड टू नाइटेंगल और odd on a Grecian urn, तो ये जो दोनों ही हैं उसमें उन्होंने नेचर की ब्यूटी को भी दिखाया है, लेकिन ह्यूमन की मॉर्टेलिटी को भी दिखाया है। जो ह्यूमन की मॉर्टेलिटी होती है उन्होंने उसको भी दिखाया है, लेकिन उसके साथ साथ जो लाइफ की हमारी सफरिंग्स होती हैं, जो लाइफ की हमारी प्रॉब्लम्स होती हैं, उसको भी उन्होंने इंडिकेट किया है। बेशक विजनरी इमेजिनेशन के रूप में करा है, लेकिन उन्होंने किया है। इसके अलावा जो कीट्स हैं वो इस इन दोनों ही पोएम में क्या कन्फ्रंट करते हैं, वो यही कन्फ्रंट करते हैं ना, जो स्टार्क रियलिटीज है हमारी सफरिंग की, जो ह्यूमन बीइंग सफर कर रहे हैं, इन सारी चीजों को ही वो क्या करते हैं इसके अंदर दिखाते हैं। तो ऑड टू नाइट एंगल हो या फिर ऑड ऑन ग्रीशियन अर्न हो, वो दोनों में ही क्या दिखाते हैं, ह्यूमन मॉर्टेलिटी को दिखाते हैं कि जीवन खत्म होना फिक्स है। और वहीं अगर इमॉर्टल वर्ड आ जाता है तो वो अमरता का बात करता है कि अमर है वो चीज़। जैसे कि इसमें उन्होंने क्या बताया था कि जो बुलबुल का संगीत है वो इमॉर्टल है, वो अमर है, वो कभी खत्म नहीं हो सकता। पिछले भी लोगों ने सुना, आज भी लोग सुन रहे हैं और आगे भी सुनेंगे, चाहे कोई भी बुलबुल सुना है पर उसके संगीत को सुन सकते हैं। लेकिन ह्यूमन लाइफ जो है वो मॉर्टल है, वो एक ना एक दिन खत्म होगी। तो ग्रीशियन अर्न में भी ऐसे तो उन्होंने ब्यूटी को काफी ज्यादा सिंबल किया, लेकिन उन्होंने स्ट्रगल भी दिखाया है। तो यही चीजें हैं। तो इस तरीके से हमारी जो सेकेंड यूनिट है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम पढ़ेंगे थर्ड यूनिट को। यूनिट थ्री जो है वो मैरी शेली द्वारा लिखी गई है। फ्रैंकस्टीन एक फर्स्ट हॉरर नॉवल थी ये, जिसमें थोड़ा सा मॉन्स्टर वगैरह को दिखाया गया था, किस तरीके से एक मॉन्स्टर जो होता है वो जन्म लेता है और फिर उसका क्या इम्पैक्ट होता है सोसाइटी के अंदर। ये स्टोरी विक्टर की है, वो एक अच्छे खासे परिवार से था, बड़ा होता है तो एक एलिजाबेथ नाम की लड़की होती है, उसके पेरेंट्स उसे भी गोद ले लेते हैं। जो विक्टर होता है वो उसे अपनी कजन मानता है सिर्फ, उसे कोई अपनी बहन नहीं मानता। एलिजाबेथ भी उनके साथ रहती है। जो विक्टर होता है काफी ज्यादा इंटेलिजेंट होता है, उसे ये science, technology, new new experiment करने का काफी शौक होता है और वो आगे सोचता भी है कि वो जर्मनी जाएगा, वहां से पढ़ाई करेगा आगे की। लेकिन क्या होता है, उसके जाने से एक वीक पहले उसे ये पता चल जाता है कि जो उसकी माँ है और जो उसकी बहन है उन दोनों को फीवर हो रखा है। एलिजाबेथ होती है वो तो ठीक हो जाती है, लेकिन जो फ्रैंकस्टाइन की मम्मी है उनकी डेथ हो जाती है और वो मरने से पहले उससे प्रॉमिस लेती है कि वो एलिजाबेथ से शादी करेगा। वो सोचता है कि मैं यहाँ रह के क्या करूंगा और वो चला जाता है। तो देखो नॉर्मल सी एक चीज है कि आगे वो जर्मनी जाता है तो उसके मन में पता नहीं क्या एक फितूर आ जाता है। मैं आपको बिल्कुल समराइज करके बता रही हूँ, ये नॉवल बहुत बड़ी है। उसे पता नहीं कोई फितूर सा हो जाता है कि जो मुर्दा होता है उसे जिंदा करना है, तो वो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करता है करता है बहुत कुछ करता है और एंड में ऐसा हो भी जाता है कि वो एक मुर्दे को जिंदा कर देता है, लेकिन जिस मुर्दे को वो जिंदा करता है वो इंसान नहीं बनता, वो मॉन्स्टर बन जाता है। और वो खुद उसकी शक्ल देख के इतना डर जाता है कि वो फटाफट वहां से भाग जाता है। उसका जो दोस्त होता है हेनरी, वो भी जर्मनी आ गया होता है पढ़ने, तो वो उसके साथ वापस अपने घर आता है तो देखता है मॉन्स्टर वहां नहीं है, तो राहत की सांस लेता है। लेकिन उस घर में आने के बाद वो काफी ज्यादा बीमार हो जाता है और हेनरी उसकी बहुत देखभाल करता है, फिर वो वहां से चले जाते हैं। फ्रैंकस्टाइन जब ठीक हो जाता है तो उसे पता चलता है कि जो उसका पांच साल का भाई था विलियम, उसका किसी ने मर्डर कर दिया है। तो वो घर जाने के सोचता है। घर जाता है तो उसे पता चलता है कि एलिजाबेथ है वो खुद को विलियम की मौत का दोषी मानती है, क्योंकि उसने विलियम को उसकी माँ का लॉकेट जो था उसे हाथ लगाने दिया था। विलियम की जो नौकरानी होती है जस्टिन, उसे ना सूली पर चढ़ा दिया जाता है, जबकि जो फ्रैंकस्टाइन होता है उसे पता होता है कि इसने नहीं मारा, पता नहीं कैसे जस्टिन के जेब से उसकी माँ का लॉकेट मिल गया, लेकिन बाद में पता चलता है कि उसे उस मॉन्स्टर ने ही मारा है। तो उसके बाद जो विक्टर होता है वो और गम में चला जाता है कि उसकी वजह से उसके भाई की डेथ हो गई। फ्रैंकस्टाइन का दैत्य होता है वो उसी से डरने लगता है। अब वो फिर एक साल छुप जाता है किसी घर के पास और वो उस घर में जो परिवार होता है उसे देखता रहता है। जो वो परिवार था वो तो अमीर था, लेकिन उस परिवार को देश निकाला मिला होता है कि उन्हें देश से जाना है, क्यों जाना है। एक नॉर्मल सी चीज थी कि जो उस परिवार का हेड था फेलिक्स डी लेसी, उसने किसी तुर्की व्यापारी की मदद की होती है और उसे एक झूठे मामले में फंसाकर फांसी की सजा सुनाई गई थी, जिसे फ्लेक्सिस ने बचाया था, जो उसकी प्रेमिका थी और सेफी का फादर था। वो जो मॉन्स्टर था वो इसे देख रहा होता है, लेकिन वो ये जान जाता है कि लोग उससे इसलिए डर रहे हैं क्योंकि उसकी जो फिजिकल अपीयरेंस है वो काफी ज्यादा अलग है और सब कुछ जो यहाँ पर होता है वो फिजिकली अपीयरेंस से ही समझा जाता है। वो चाहता था, क्योंकि वो मॉन्स्टर भी तो अकेला छुपा हुआ था, इतने टाइम से उस फैमिली को देख रहा था, तो वो मॉन्स्टर चाह रहा था कि वो भी उनसे मिले, उनसे दोस्ती करे, वो कब तक लोनली रहेगा। लेकिन उसे पता था कि वो उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करेगा तो लोग उसे बिल्कुल अलग तरीके से लेंगे। फ्रैंकस्टाइन का जो ये मॉन्स्टर होता है वो क्या करता है, वो जेनेवा चले जाता है। वहां उसकी जो मुलाकात होती है वो एक छोटे से बच्चे से होती है। उसे लगता था कि बच्चा छोटा है और वो शायद जैसे बड़े लोग रिएक्ट करते हैं वैसे रिएक्ट नहीं करेगा, उसका एक अच्छा फ्रेंड बन जाएगा। तो वो सोचता है कि मैं बच्चे को किडनैप कर लेता हूँ, लेकिन वो बच्चा उसे बताता है कि वो बच्चा भी फ्रैंकस्टाइन का रिलेटिव है। और जैसे ही वो मॉन्स्टर को देखता है वो बच्चा चिल्लाता है, उसे काफी ज्यादा इंसल्ट करता है, जिससे कि उस मॉन्स्टर को काफी गुस्सा आता है। अब बच्चे को चुप कराने के लिए जो मॉन्स्टर होता है वो उसके मुंह पे हाथ रख देता है, लेकिन क्या होता है कि वो सांस नहीं ले पाता बच्चा और उसकी मौत हो जाती है। उसका कोई इंटेंशन नहीं था कि वो उस बच्चे को मारे, लेकिन वो उसको मुंह बंद रख रहा था, इस वजह से उसकी डेथ हो जाती है। उसको डर लगता है क्या हो गया मुझसे ये सब। मॉन्स्टर क्या करता है, जो लॉकेट होता है उसके गले में वो जस्टिन के कपड़ों में डाल देता है। अब जस्टिन के कपड़ों से लॉकेट मिला है तो उसे ही दोषी मानकर सूली पर चढ़ा दिया जाता है और इस तरीके से उसे फांसी हो जाती है। फिर फ्रैंकस्टाइन को पता चलता है उसका भाई मर गया। फिर वो जेनेवा आता है तो उसे मॉन्स्टर ना फॉरेस्ट में दिखता है जहां उसके भाई की हत्या हुई थी। अब उसे भरोसा हो जाता है कि विलियम को किसने मारा है, मॉन्स्टर ने ही मारा है। तो इस तरीके से फ्रैंकस्टाइन काफी ज्यादा परेशान हो जाता है कि क्यों उसने ये साइंटिफिकली एक मॉन्स्टर को बना दिया और वो अकेला रहने चले जाता है। पहले वो चाहता है कि वो उसे मार दे उस मॉन्स्टर को, बट फिर उसे समझ आ गया था कि अब ऐसा कुछ नहीं हो सकता, तो वो शांति से एक छोटे से जिंदगी शुरू करने के लिए कहीं चला जाता है। फ्रैंकस्टाइन से मॉन्स्टर क्या कहता है कि मैं ऐसा नहीं था जैसा कि तुम सबने मुझे सोचा, मुझे डराया गया, मुझे निकाल दिया गया, मैं ऐसा नहीं था, मुझे प्यार ही नहीं दिया गया, मैं मासूम था, मैं किसी को चोट नहीं पहुंचा रहा था, लेकिन मैं किसी के बीच भी जा रहा था तो इंसान मेरे साथ इतना बेकार व्यवहार कर रहे थे, तो मैं क्या करता, इसीलिए मेरे हाथों ये सब हो जा रहा था। नॉवल का एंड जो है मैरी ऐसे करती है कि जो मॉन्स्टर है वो फ्रैंकस्टाइन से एक मांग करता है कि वो अकेला है और उसे कोई भी ह्यूमन बीइंग कबूलेगा नहीं, वो फीमेल मॉन्स्टर उसे बनाकर दे दे ताकि वो उसके साथ रहे। उसके बाद वो फ्रैंकस्टाइन की लाइफ में कभी नहीं आएगा, उसे अपनी शक्ल नहीं दिखाएगा। फ्रैंकस्टाइन भी यही चाहता था कि वो मॉन्स्टर दूर हो जाए, तो वो ना चाहते हुए भी उस मॉन्स्टर की बात मान लेता है और फिर दोबारा इंग्लैंड चला जाता है और इंग्लैंड में जाके वो दूसरे मॉन्स्टर बना रहा होता है। फ्रैंकस्टाइन को ये टेंशन होने लग जाती है कि अगर दूसरा मॉन्स्टर उसने बना दिया तो, तो और विनाश ना हो जाए, कहीं अपनी बात से ना पलट जाए, तो इसीलिए फिर वो अपने उस प्रोजेक्ट को वहीं खत्म कर देता है। अब मॉन्स्टर जब देखता है कि इसने ऐसा किया तो वो भी क्या करता है, जब फ्रैंकस्टाइन की फर्स्ट नाइट थी शादी के बाद, तो वो क्या करता है, फ्रैंकस्टाइन की जो फ्रेंड होती है क्लरवल, उसका मर्डर कर देता है। और जब फ्रैंकस्टाइन आयरलैंड पहुंचता है तो उसे इस हत्या के लिए गिरफ्तार करा जाता है। फिर वो जेल में रहता है, काफी बीमार पड़ता है। फिर जेल से जब वो छूटता है तो वो अपने पिता के साथ घर आ जाता है। घर लौटने पर जो फ्रैंकस्टाइन होता है वो अपनी रिश्तेदार एलिजाबेथ से शादी कर लेता है, लेकिन वो मॉन्स्टर उसे भी नहीं छोड़ता। वो क्या करता है, एलिजाबेथ को भी मार देता है। अपनी पत्नी, विलियम, जस्टिन, क्लरवल और एलिजाबेथ की मौत के गम में जो फ्रैंकस्टाइन के फादर थे उनकी भी डेथ हो जाती है। अब फ्रैंकस्टाइन सोचता है वो तब तक उस मॉन्स्टर का पीछा करेगा जब तक वो एक दूसरे को ना मार गिराए। काफी ज्यादा वो खोज करता है उसकी। और एट द एंड क्या दिखाया गया है कि जो फ्रैंकस्टाइन होता है वो उसे काफी ढूंढता है लेकिन वो उसे नहीं ढूंढ पाता। अब जब फ्रैंकस्टाइन की टाइम आता है उसकी डेथ का, जो मॉन्स्टर होता है वो वॉल्टन का जो जहाज होता है उसे छोड़ देता है और नॉर्थ पोल की तरफ निकल जाता है, जहां वो अपनी चिता को जलाकर राख कर देता है ताकि कोई भी उसके अस्तित्व के बारे में ना जान पाए कि ऐसा कोई मॉन्स्टर कभी आया भी था। और इस तरीके से जो ये नॉवल है खत्म हो जाती है। अगर इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करें तो सबसे पहले है in Frankenstein Mary Shelley integrates the very idea of monstrosity, discuss. तो हमें इसमें बताना है कि जो फ्रैंकस्टीन है उसमें जो ये मैरी शेली है उन्होंने किस चीज को ज्यादा दिखाया है, मॉन्स्टर को, उसकी राक्षसता को कि कैसे एक राक्षस है, क्या करता है, कैसे करता है। तो हमें उसके बारे में बताना है। सबसे पहले तो physical appearance vs inner character. The novel challenges the conventional notion of monstrosity being solely based on physical appearance. अगर हम इस नॉवल की बात करें तो इसमें ये मॉन्स्टर है उसकी फिजिकल अपीयरेंस को चैलेंज करता है। वो शारीरिक रूप से ही तो भयानक दिख रहा था, तभी तो उसे प्रॉब्लम हो रही थी। While the creature is physically terrified, Shelley explore his inner nature and the humanity within him. और ये मैंने आपको बताया भी कि वो बाहर से बहुत मॉन्स्टर है तो ऑब्वियसली भयानक दिख रहा था, काफी ज्यादा टेरिफाइंग दिख रहा था, जबकि उसका इनर नेचर क्या था, उसके अंदर मानवता थी या नहीं थी, इसे एक्सप्लोर कभी किसी ने किया ही नहीं। Despite his appearance the creature demonstrate emotion, intelligent and yearning of for love and companionship. This challenge the reader perception of what truly makes someone monsters. उसकी अपीयरेंस थी, जो वो क्रिएचर है ना, उसकी भावना, उसका इंटेलिजेंस, उसका प्यार, उसको कुछ चाहिए हो, उन सारी चीजों को ये डिनोट करता है। जो रीडर्स होते हैं उनको ये चैलेंज करता है, क्या एक्चुअल में यही सारी चीजें किसी को राक्षस बनाती हैं। इसके बाद है social judgement and rejection. The creature experiences of rejection by society highlight the role of social prejudice in defining monstrosity. इसमें भी उस मॉन्स्ट्रोसिटी कैसे डिफाइन हो रही है, क्योंकि जो वो जीव था, जो वो क्रिएचर था, उसने एक्सपीरियंस किया था कि सोसाइटी में उसे हर जगह से रिजेक्शन ही मिल रहा था, हर जगह से उसकी अपीयरेंस की वजह से, उसके एक्शन की वजह से सोसाइटी उसे इग्नोर ही कर रही थी। फिर है विक्टर फ्रैंकस्टीन मोरल मॉन्स्ट्रोसिटी। जो ये नॉवल है और क्या एग्जामिन करती है, वो विक्टर फ्रैंकस्टीन को भी एग्जामिन करती है। कैसे, उसका ही आइडिया था। जो विक्टर फ्रैंकस्टीन है वो भी दोषी तो है, क्योंकि उसने क्यों ये काम किया, इतना भयानक काम, और इसी की वजह से तो ऐसे बेकार से रिजल्ट निकले। Victor reckless pursuit of knowledge and ambition, उसने क्या किया, अपनी खोज, अपने ज्ञान, अपने तरीके से क्रिएचर तो बना दिया, लेकिन जैसी क्रिएचर बना, क्रिएचर को तुरंत छोड़ के भाग गया। जब वो वापस आया तो क्रिएचर वहां नहीं था। अगर उसने क्रिएचर बनाया था तो वो उसे मोरली सपोर्ट करता, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता, बट उसने ऐसा नहीं किया। तो यहाँ से भी पता चलता है कि शैली ने दिखाया है फिजिकल अपीयरेंस को, जिसने उस क्रिएचर को, मॉन्स्ट्रोसिटी को फॉलो करने पर मजबूर किया। उसके बाद इस नॉवल में थीम भी पता चलती है आइसोलेशन और लोनलीनेस की, क्योंकि जब क्रिएचर ने जो एंड में डिमांड की कि वो अपनी तरीके का एक और मॉन्स्टर चाहता है ताकि जिसके साथ वो रह सके, तो इससे पता चलता है कि वो खुद को कितना लोनली फील करता होगा, ठीक है, वो इमोशनली कितना ज्यादा रहता होगा, क्योंकि सोसाइटी तो उसे अपनाएँगी नहीं, क्योंकि वो डिफरेंट है, उसकी फिजिकल अपीयरेंस डिफरेंट है। ये भी उसको एक राक्षसीपन को दिखाता है कि तो यही कुछ फीचर्स हैं। और कंक्लूजन में हम कह सकते हैं कि फिजिकल अपीयरेंस जो है किसी इंसान की वो सोसाइटल डायमेंशन से ज्यादा मैटर कर रही थी लोगों के लिए। नेक्स्ट है critically analysis the title page of Frankenstein. Frankenstein का जो टाइटल पेज है इसे क्यों ऐसा कहा गया, इसको ही क्या करना है, एनालाइज करना है। जो टाइटल पेज है फ्रैंकस्टीन का, मार्ली शेली ने काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट नॉवल ये लिखी है, इस नॉवल को काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ही माना जाता है। अगर हम टाइटल की एम्बिग्यूटी की बात करें, एम्बिग्यूटी मतलब होता है अस्पष्टता, फ्रैंकस्टीन या फिर द मॉडर्न प्रोमेथियस के नाम है द मॉडर्न प्रोमेथियस, या तो इसे फ्रैंकस्टीन कहते हैं या फिर द मॉडर्न प्रोमेथियस। ये जो विक्टर फ्रैंकस्टीन था और जो माइथोलॉजिकल फिगर है उसको दिखाता है कि किस तरीके से उसने अपनी शक्ति से इस चीज को जगाया और गॉड से भी ऊपर जाकर एक ह्यूमन को बनाने की कोशिश की और एक मॉन्स्टर बना दिया। नोवेल की जो थीम है वो क्या क्या है, क्रिएशन, किसी को बनाना, एम्बिशन, एकदम लगन से फोकस होके बनाना, और फिर एंड में उसके कंसिक्वेंसेस क्या हुए इसको दिखाना। फिर द सबटाइटल सिग्निफिकेंस, सबटाइटल के भी सिग्निफिकेंस काफी ज्यादा महत्व है इसका, क्योंकि जो इसमें विक्टर के एक्शन दिखाए गए हैं नॉवल के अंदर, अगर हम नॉवल को एक्सप्लोर करते हैं तो हम देखेंगे कि उसने अपनी नॉलेज, अपनी टेक्नोलॉजी का कितना ज्यादा मिसयूज किया और क्या लेकर आया वो सोसाइटी के अंदर। It raises question about the responsibility of creator, और यहीं से क्वेश्चन उठता है क्रिएटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी का। उसने अगर कोई क्रिएशन की थी तो उसने उस क्रिएशन के प्रति अपनी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी कोई जिम्मेदारी क्यों नहीं रखी, और उसके बाद ये सारी चीजें शुरू हुई। एक्सप्लोरेशन ऑफ साइंटिफिक इनोवेशन, इस नॉवल के अंदर आप देखोगे एक साइंटिफिक इनोवेशन भी आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि उसे साइंटिफिकली ज्ञान था, उसे वो चीज मिल गई थी, तभी तो उसने सब कुछ शुरू किया। उसने नॉलेज को यूज करके सबको डेंजर में डाला, उसने नेचर के साथ खेला, भगवान ने जो एक बाउंड्रीज बनाई हुई है उसने उस बाउंड्रीज के साथ खेला। Interplay of creation and responsibility, Victor ने क्रिएशन बनाया, उसे पता होना चाहिए था कि इसके कंसिक्वेंसेस क्या होंगे, बेशक उसके मन में कुछ गलत हो या ना हो, लेकिन उसकी ये क्रिएशन जो थी वो सोसाइटी के लिए काफी ज्यादा भारी पड़ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Frankenstein the insistent and underlying question is about what it means to be human, discuss. जो फ्रैंकस्टीन नॉवल है इसमें चाहे आप कुछ भी कर लो, पर एक ही सवाल बार बार उठ रहा है कि एक्चुअल में एक ह्यूमन होता क्या है, तो उसमें हमें डिस्कस करना है। पहली चीज क्रिएशन एंड ह्यूमैनिटी। नॉवल किस चीज को चैलेंज कर रही है? नॉवल चैलेंज कर रही है क्रिएचर की ह्यूमैनिटी को। आपको भी, मैंने अभी नॉवल समझाई हिंदी में, तो आपको भी लगा नहीं होगा कि उस क्रिएचर ने, उस मॉन्स्टर ने पहले किसी को हार्मफुल इफेक्ट डाला। जैसे ही उसको देख के विक्टर भाग गया था तो वो जंगलों में चला गया था और उसके बाद मैंने आपको बताया कि वो एक फैमिली को छुप के देख रहा था। फिर उसके बाद वो वापस आया, तब उसे एक बच्चा दिखा, फिर वो विलियम निकला जो कि फ्रैंकस्टीन का ही भाई था। कि उसको कहीं से मतलब इमोशन, डिजायर, जो सारी चीजें होती थी वो कहीं नहीं मिली। जब वो उस फैमिली को देख रहा था तो उसे पता चल रहा था कि उसकी लाइफ में लोनलीनेस कितनी है, ना लव है, ना एक्सेप्टेंस है, ना कंपेनियनशिप है। और यही एक नीड होती है ह्यूमन की। नॉवल यही चैलेंजेस कर रहे हैं कि ह्यूमन की ये सारी नीड्स होती हैं। Emotional depth and compassion, Shelley portrays the creature emotional depth and capacity for empathy, highlighting the essence of human emotion. तो जो शैली है उसने क्रिएचर के एक भावनात्मक रूप से जो उसकी गहराई है, जो उसका इमोशनल डेप्थ है, उसे रिप्रेजेंट किया है और ह्यूमन इमोशन कितने ज्यादा नीड्स होती है इस इशू को हाईलाइट किया है कि वो अकेले नहीं रह पा रहा था, उसके डिजायर्स पूरे नहीं हो रहे थे। बाद में जाके उसने एक भयानक रूप अपनाया क्योंकि उसकी फिजिकल अपीयरेंस से सब उसे डिनोट करने लग गए थे, उसे देखने लग गए। मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड एम्पैथी, ये पॉइंट मैं आपको ऊपर वाले क्वेश्चन में भी बता चुकी हूँ। सारा खेल ही तो सिर्फ ह्यूमैनिटी का है। और फिर वही सोसाइटल रिजेक्शन, उसे उसकी आइडेंटिटी के पीछे समाज से रिजेक्शन मिल रहा था काफी ज्यादा। तो फिर एक्चुअल में ह्यूमन है कौन, जो उसे बना रहा है उसी को वही नहीं अपना रहा, तो फिर बाकी की कनेक्शन क्या। उसने स्ट्रगल किया हर कनेक्शन से, उसने अपनी आइडेंटिटी की वजह से काफी ज्यादा स्ट्रगल किया। तो फिर in conclusion we can say that humanity और मॉन्स्ट्रोरिटी में फ्रैंकस्टीन में एक फर्क दिखाया गया है। ह्यूमन को भी वही चाहिए था, क्रिएचर को भी वही चाहिए था, और वही होती है एक ट्रू ह्यूमैनिटी जिसमें हमें इन सारी चीजों की नीड हो, हमें एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी चाहिए हो, हमें एक इमोशनली चीज चाहिए हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। हमने तीनों यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर अप किया। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि सारे romantic literature में अच्छे मार्क्स ला सके। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।